कि आ, हम लोगों का जो कमिटमेंट था फाइव फिफ्थ जून से हम लोगों ने जो सिलेबस शुरू किया था सिक्सटी नाइन्थ bpsc को टारगेट करते हुए जो क्लासेस हमारी शुरू हुई थी वो हम लोगों ने पूरा कर लिया है। और उसके बाद जा कर के हम लोगों ने अपने स्टूडेंट के साथ एक वादा ये भी किया था कि हम उन्हें सिर्फ कोर्स कंप्लीट करा के नहीं भेजेंगे, बल्कि हम उन स्टूडेंट्स को पूरी तरह से उनका रिवीजन प्लस प्रैक्टिस करा के उनके डाउट सेशन ले करके फिर उनको हम लोग भेजेंगे, ठीक है। और इसी क्रम में हम लोगों ने क्या किया, तो हम लोगों ने मैराथन सेशन का आयोजन किया। मैराथन सेशन का यहाँ पे जो मकसद है वो हमारा है रिवीजन करना, प्रैक्टिस करना और उसके साथ एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना, ताकि जब 30 सितंबर को आप एग्जाम देने जाए तो आप बाकी स्टूडेंट से as compare to other student आप एकदम कॉन्फिडेंस में रहे, ठीक है। इसी क्रम में हम लोगों ने अदर अदर सब्जेक्ट्स के आपको पता होगा मैथमेटिक्स का, पॉलिटी का, उसके बाद जा करके आप लोगों ने देखा कि जनरल साइंस का, मैथ्स, रीजनिंग, पॉलिटी और जनरल साइंस का हम लोग कर चुके हैं। आज से बिहार स्पेशल का भी मैराथन शुरू हो रहा है और बहुत जल्दी आपका करंट अफेयर्स, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और हिस्ट्री की भी शुरू होगी, ठीक है। तो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, खुश रहिए राहुल कुमार जी, साक्षी कुमारी जी, खुश रहिए। चलिए आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों के सामने है। हम लोग एक एक करके प्रैक्टिस करेंगे और हम लोगों ने टेस्ट में भी स्टूडेंट्स को ऐसे क्वेश्चंस दिए थे सॉल्व करने के लिए, तो उनके भी जो टेस्ट के दौरान डिस्कशन नहीं हो पाई थी वो भी डिस्कशन हो जाएगी और साथ में क्या है कि आप लोगों का एक तरह से रिवीजन भी हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है कि प्रतिवर्ष 22 मार्च को बिहार दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ठीक है। Bihar Diwas is celebrated every year on March 22 to commemorate which of the following estimate to commemorate the estimate of establishment of Bihar, यानी बिहार की स्थापना हुई थी 22 मार्च को, या फिर बिहार की स्थापना की घोषणा की गई थी 22 मार्च को, या बिहार की स्थापना को लेकर के सूचना प्रकाशित की गई थी गजट में, या फिर एक अलग राज्य के रूप में बिहार ने काम करना शुरू किया था। तो क्वेश्चन नंबर वन का देख लीजिए, ध्यान से पढ़िए और आप लोग बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए, साक्षी कुमारी का सी आ रहा है, अदर स्टूडेंट जल्दी से आंसर देंगे कि क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या होगा। चलिए जल्दी से, राहुल कुमार, साक्षी कुमार, साक्षी कुमारी, आप लोगों का सी आ रहा है, वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक एक इंफॉर्मेशन बता दूं, आपको पता होगा कि जब जॉर्ज फिफ्थ जब इंडिया आए थे और दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था लाल किले दिल्ली में, तो वहां पे बिहार से के जो साउदर्न पार्ट है उसको अलग करके, बिहार का जो ईस्टर्न पार्ट है, ये बंगाल का जो वेस्टर्न पार्ट है उसको अलग करके एक अलग स्टेट बनाने की बात हुई थी बिहार। और उस बिहार की जो स्थापना है एज ए स्टेट अगर आप देखेंगे एक अलग राज्य के रूप में, तो इसने एक अप्रैल को काम करना शुरू किया था। फर्स्ट अप्रैल 1912 को काम करना इसने शुरू किया था एक स्टेट के रूप में। स्थापना की घोषणा की बात करें तो, तो 28 दिसंबर को दिल्ली दरबार में की गई थी कि बिहार एक अलग राज्य बनेगा बंगाल से अलग होकर के। और उसके बाद जाकर के पहले जॉर्ज फिफ्थ ने क्या किया, घोषणा कर दी 1911 में, दिसंबर 1911 में। उसके बाद जाकर के फिर क्या हुआ, तो उसके बाद जाकर के बिहार जो है, बिहार की स्थापना को लेकर के गवर्नमेंट ने, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसने 22 मार्च को नोटिफिकेशन जारी किया था। हालांकि एक स्टेट के रूप में बिहार ने 1 अप्रैल को काम करना शुरू किया था। तो 22 मार्च को जब नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया 1912 को, तो अब ये कंफर्म हो गया कि अंग्रेजों ने जो वादा किया था वो उन्होंने पूरा कर दिया है। उसी को सेलिब्रेट किया था बिहारियों ने, और इसीलिए 22 मार्च को हम लोग बिहार का स्थापना दिवस। रविकांत जी वेरी गुड, सी होगा इसका आंसर। तो आ रहा है समझ में आप लोग को? वेरी गुड। तो एक बार आप लोग सभी स्टूडेंट सेशन को लाइक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 है कि the first partition of Bihar took place, यानी बिहार का प्रथम विभाजन हुआ था इन 1912, इन 1936, इन 1948, इन 1956, यानी बिहार का प्रथम विभाजन कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर जल्दी से बताइए आप लोग। First partition of Bihar as a state, जब बिहार ने फर्स्ट अप्रैल 1912 में काम करना शुरू किया तो उसके बाद जाकर के फिर बिहार का फर्स्ट पार्टीशन कब हुआ था? जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। 2 का बी कह रहे हैं ऋषिकेश जी। चलिए बाकी लोग ऐसे करके लिखेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर 2 लिखेंगे तो 2 लिखेंगे और फिर जो आंसर का लेटर है वो लिखेंगे, ठीक है। तब जाके समझ में आ गया कि कौन से नंबर के क्वेश्चन का आपका आंसर है। चैट में सभी का पढ़ रहा हूं, जल्दी से बताइए। तो राहुल कुमार जी भी बी, साक्षी कुमारी भी बी, वेरी गुड, बी होगा। कहने का मतलब है कि जब 1 अप्रैल से बिहार ने काम करना शुरू किया, 1 अप्रैल 1912 से 1912 से बिहार ने काम करना शुरू किया, तो आपको पता है कि इसके 34 ईयर के बाद, ठीक है, इसके 24 ईयर के बाद यानी फर्स्ट अप्रैल 1936 को बिहार का क्या हुआ था, तो फर्स्ट पार्टीशन हुआ था बिहार का। हुआ यह था कि जब बिहार बना था तो आपको पता होगा कि जो बंगाल का इलाका है आज के डेट में, आज का बांग्लादेश और उसके बाद जाकर के वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड और उड़ीसा, ये मिलाकर के बंगाल प्रेसिडेंसी हुआ करता था। जब 1911 में दिल्ली दरबार हुई थी तो क्या हुआ था कि इसको टू पार्ट में बांट दिया गया था। आज का बिहार, झारखंड और उड़ीसा जो है वो बिहार कहलाया था, ये बिहार कहलाया था और इसे बंगाल कहा गया था, ठीक है। अब यही बिहार जो है ये बिहार कहलाया, इसकी कैपिटल पटना हुआ करती थी और आज का बिहार, झारखंड और उड़ीसा ये तीनों उसमें था। 1936 में जब ये विभाजन हुआ तो आज का जो ये उड़ीसा वाला पार्ट है इसको अलग कर दिया गया था और इसी को बिहार का फर्स्ट पार्टीशन माना जाता है। पहली बार बिहार को विभाजित किया गया था। उसके बाद जाकर के आपको पता है कि 15 नवंबर 2000 को बिहार का सेकेंड पार्टीशन हुआ था और आज का झारखंड अलग हुआ था। तो वेरी गुड, जिन जिन स्टूडेंट्स ने आंसर दिया है बी, आप सभी के आंसर सही है, ठीक है।
Very good very good very good Sakshi, Rahul ji और ऋषिकेश जी, आप लोगों के सही आंसर है। वेरी गुड आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है। देखिए कि the state bird of Bihar is, Bihar की राजकीय पक्षी है। The state bird of Bihar is myna, parrot, crane और स्पैरो। जल्दी से बताइए आप लोग कि बिहार की राजकीय पक्षी है। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताइए। State bird of Bihar. Three का डी, थ्री का डी, साक्षी, राहुल, ऋषिकेश जी, सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं थ्री का डी, ठीक है। थ्री का डी मतलब गोरैया। स्पैरो या गोरैया आपको पता होगा एक छोटी सी बर्ड होती है जो बिहार के ज्यादातर एरिया में घरों में पाई जाती है। जो घास फूस के जो घर बनाए जाते थे, फूस के जो घर बनते थे, बैम्बो वगैरह साथ के, तो उसी में छोटी छोटी ये बर्ड्स के रूप में रहते थे और घर में आते थे और आसपास से दाना चुगने का काम करते थे, ठीक है। स्पैरो इसको कहा जाता है, गौरैया कहा जाता है और अभी भी बिहार में बड़ी मात्रा में गौरैया पाई जाती है। हालांकि पॉल्यूशन के कारण अब इसकी जो मात्रा है वो घटी है। और अगर मैं इसकी बात करूं तो इसको P A double S A R Passer domesticus, domesticus इसका जो है वो इसका वैज्ञानिक नाम है और इसको सामान्य भाषा में बिहार में लोग गौरैया कहते हैं और इसी को बिहार की राजकीय पक्षी बनाई गई है, स्टेट बर्ड इसको डिक्लेयर किया गया। आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड, आप लोगों के सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि the state which is the state fish of Bihar, Bihar की राजकीय मछली कौन सा है, जल्दी से बताइए। रेहू, कतला, मांगुर और प्रॉन यानी झींगा, इनमें से जल्दी से बताइए। रेहू, कतला, मांगुर और झींगा, इनमें से बिहार की स्टेट। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्टेट फिश कौन सी है बिहार की, जल्दी से बताइए। Mohit Malan ji very good, three का डी आपने भी बताया था, वेरी गुड, ठीक है। तो मोहित जी कह रहे हैं फोर का सी होगा यानी मांगुर। उसके बाद जाकर के ऋषिकेश जी आपका भी सही है आंसर, वेरी गुड। साक्षी आपका भी सही है। देसी मांगुर, यहाँ पे एक चीज ध्यान रखेंगे कि दो प्रकार की मांगुर है, एक है हाइब्रिड वाली मांगुर जो कि बड़ी बड़ी साइज की होती है, जो कि बेसिकली अगर आप देखें तो वो हाइब्रिड ढंग से उगाया गया, वो नुकसानदायक है, वो एक तरह से बिहार में बैन भी है। बिहार के जो कीचड़ में और खेतों में जो पाई जाने वाली जो मांगुर है, जहां जहां पे थोड़ी बहुत पानी पाई जाती है, वो देशी वाली मांगुर छोटे साइज की होती है। इसको 2008 में स्टेट फिश के रूप में डिक्लेयर किया गया था। तो वेरी गुड, जिन लोगों ने सही आंसर दिए हैं, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों के सामने है कि बिहार के संबंध में निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है।
ठीक है, यहाँ पे बताना है कि बिहार को लेकर के इसमें से सही सुमेलित नहीं है, यानी which of the following is not correctly matched with respect to Bihar. जल्दी से बताइए। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है स्टेट फ्लावर, यानी बिहार का राजकीय जो पुष्प है वो गेंदा है। उसके बाद स्टेट एम्बेलम जो है वो बोधि ट्री है, राजकीय चिन्ह। राजकीय भाषा जो है बिहार की वो हिंदी है और राजकीय पशु जो है वो डॉल्फिन है। जल्दी से बताइए कि इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। राहुल कुमार जी बी बता रहे हैं, साक्षी कुमारी डी बता रही है पांच का, यानी राहुल कुमार जी बी बता रहे हैं, साक्षी कुमारी डी बता रही है, राजकीय ये वाला गलत है, मोहित जी भी डी बता रहे हैं, चलिए, और ऋषिकेश जी भी डी बता रहे हैं, वेरी गुड। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बता दूं कि स्टेट जो है बिहार की स्टेट जो फ्लावर है वो मैरीगोल्ड है, यानी गेंदा फूल। आप लोग जानते होंगे अभी जस्ट दुर्गा पूजा के टाइम पे आपको ये सर्दियों के समय दिखाई देने लगेंगे हर घर आंगन में। बोधि वृक्ष बिहार की राजकीय वृक्ष है, ये भी सही है। बिहार की जो राजकीय भाषा है हिंदी, और सेकेंड जो राजकीय भाषा है वो बिहार की कौन सी है, उर्दू है, ये भी आप लोग को पता है। अब जो बचा वो क्या बचा देखिए, तो अब ये वाला यहाँ पे विचार कीजिए तो राजकीय जो बिहार के पशु है वो है कौन सी, उसका नाम है बाइसन। बाइसन जिसको गौर भी कहा जाता है, वो एक तरह से भैंस उसकी तरह होती है, किसकी तरह, बुल की तरह, सांड की तरह होती है। ये जंगली भैंस एक तरह से भैंसा होती है जिसको बाइसन या गौर कहा जाता है। ये Valmiki national park, Valmiki national park में पाई जाती है, इंडियन बाइसन कहा जाता है इसको। और आईयूसीएन की बात करें तो आईयूसीएन ने इसको रेड लिस्ट में रखा हुआ है। ठीक है, यानी ये असुरक्षित है, ये कभी भी खत्म हो सकता है, असुरक्षा यानी कि अब इस पे खतरा मंडरा रहा है, ठीक है, असुरक्षा का। तो बाइसन जिसको गौर, इंडियन बाइसन या गौर कहा जाता है, ये वाल्मीकि नेशनल पार्क पश्चिमी चंपारण में पाया जाता है। आईयूसीएन ने इसको रेड लिस्ट में रखा हुआ है, 1986 में इसको रेड लिस्ट में रखा था। तो वेरी गुड। तो ये बिहार की राजकीय अगर बात करें तो बाइसन है, ना कि डॉल्फिन। हाँ, डॉल्फिन के बारे में एक इंफॉर्मेशन और जान लेंगे कि ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, यानी कि इंडिया का राष्ट्रीय अगर बात करें तो जलीय जीव है। सबसे ज्यादा संख्या में गंगा नदी में पाई जाती है और गंगा नदी में भी सबसे ज्यादा संख्या में बिहार में ही पाई जाती है। तो वेरी गुड, जिन जिन लोगों ने डी आंसर दिया है आप लोगों के आंसर सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है कि who is the author of Bihar state states state prayer, यानी बिहार का जो राजकीय क्या कहते हैं उसको प्रार्थना है, मेरी रफ्तार पर सूरज की किरण नाज करे, इसके लेखक कौन है ये पूछा गया है। तो सत्यनारायण, जय शंकर प्रसाद, नागार्जुन और एम आर चिश्ती। बिहार की जो स्टेट प्रार्थना है या स्टेट प्रेयर है वो कौन सी है? आ, है मेरी रफ्तार पर सूरज की किरण नाज करे। और यहाँ पे आपको बताना है कि इसके ऑथर कौन है। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है। तो सिक्स का ए बता रहे हैं, कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं ए, ठीक है। प्रफुल्ल झा जो है वो पांच का डी, वेरी गुड। चलिए रंजीता बता रही है फोर का, चलिए ये तो फोर का हो गया लेट से। अभी सिक्स जो जो लोग दे रहे हैं, सिक्स का ए मोहित जी बता रहे हैं, ऋषिकेश जी ए बता रहे हैं, राहुल कुमार जी ए बता रहे हैं, आत्मबल का विश्वास डी बता रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आगे अब देखिए क्या है कि मेरी रफ्तार पर सूरज की किरण नाच करे, ये बेसिकली एम आर चिश्ती के द्वारा लिखा गया है। आपको एक चीज बता दूं कि अभी अभी मैंने बताया था आप लोगों को कि हम लोग 22 मार्च को बिहार की स्थापना दिवस मनाते हैं, क्योंकि 22 मार्च 1912 को बिहार की स्थापना को लेकर के गैजेट में सूचना प्रकाशित की गई थी। तो जब 21 मार्च की पूर्व संध्या में, यानी 21 मार्च की शाम को, जब 21 मार्च उन्नीस सौ, सॉरी, 21 मार्च 2012 में जब बैठक बुलाई गई थी, किसकी मीटिंग हुई थी? तो बिहार कैबिनेट की बैठक हुई थी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की अध्यक्षता में, क्योंकि अगले दिन जो है वो बिहार के क्या होने थे, सौवां स्थापना दिवस हम लोग मनाने जा रहे थे 22 मार्च 2012 को। तो 100 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में हम लोगों ने दो चीजों को एक्सेप्ट किया था, एक राज्य की प्रार्थना और एक राज्य की गीत। तो ये है स्टेट आ, क्या है, ये स्टेट प्रेयर है, एम आर चिश्ती के द्वारा लिखा गया है और इसे 21 मार्च 2012 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में जो कैबिनेट की बैठक बुलाई गई थी तो उसमें इसको एक्सेप्ट किया गया था। और मेरी रफ्तार पर सूरज की किरण नाच करने का मतलब यह है कि उस समय बिहार जो है वो जीडीपी ग्रोथ के मामले में fastest growing state of India था। बिहार का जो ग्रोथ रेट था वो नेशनल एवरेज से काफी ज्यादा था और इसी के उपलक्ष्य में क्या हुआ कि इसको अपनाया गया था उस समय, आपको याद होगा ये सारी चीजें। चलिए ठीक है, तो एम आर चिश्ती इसके लेखक हैं। आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड। तो सिक्स का जी डी जिन जिन स्टूडेंट्स ने सही आंसर दिए हैं, वेरी गुड, एक स्टूडेंट का सही आंसर आया है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए और क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है कि with whom did Minhaj uz Siraj the author of Tabaqat Nasiri का नासिरी कम टू इंडिया, यानी तबकात नासिरी जो कि एक किताब है, आपको पता होगा मध्यकाल में लिखी गई किताब है, और इस किताब में आपको पता होगा कि आगे मैं बताऊंगा, पहले आंसर दीजिए इसका, आगे मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। मिन्हाज उस सिराज इसके लेखक है और ये किसके साथ इंडिया आया था ये बात पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर जल्दी से बताइए आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए आप लोग।
आवाज आ रही है? संजय जी चेक करते रहिएगा आवाज आ रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर डी आया है ऋषिकेश जी के तरफ से। चलिए बाकी लोग भी जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। राहुल कुमार जी, साक्षी डी, मोहित जी डी, आत्मबल का विश्वास डी। मोहम्मद गोरी के दौरान आया था। मिन्हाजुस सिराज की बात करें तो मिन्हाज सिराज का जो आयु काल है वो है ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर के बारह सौ छियासठ, ग्यारह सौ तिरानवे से लेकर के बारह सौ छियासठ का इनका इतिहास मिलता है। कहाँ के लिए? भारत के लिए मिलता है इनका इतिहास, ठीक है। इनकी कार्यकाल जो है वो भारत के लिए, क्योंकि आपको पता है कि मोहम्मद गोरी जो है वो तराइन की लड़ाई मोहम्मद गोरी से संबंधित है, पृथ्वीराज से संबंधित है। तो जो उनका कार्यकाल मिलता है इंडिया में, प्रवास मिलता है, जन्म वगैरह सबका डिटेल नहीं मिलता है, ग्यारह सौ तिरानवे से बारह सौ छियासठ ये इंडिया का उनका मिलता है, ठीक है। अब जाकर के अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने जो किताब लिखी है उसका किताब का नाम है तबकात ए नासिरी। ये मध्यकालीन किताब है और इस किताब में आपको सबसे बड़ी बात क्या है कि बिहार में जो बौद्ध विहार है, ठीक है, बौद्ध विहार है, उसको ध्यान में रखते हुए इसमें हमारे जो स्टेट है उसके लिए बिहार शब्द का यूज किया गया है, इसीलिए किताब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो तबकात नासिरी में लेखक है मिन्हाजुस सिराज, जो मोहम्मद गोरी के साथ भारत आया था। तो वेरी गुड, जिन जिन स्टूडेंट्स ने डी आंसर दिए हैं आप सभी के आंसर सही है। वेरी गुड वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, ये रहा। देखिए कि who has authored the book titled Kirtilata, ठीक है, यानी कीर्तिलता नाम की जो पुस्तक है in which the word Bihar is mention, ठीक है, तो बिहार शब्द का उल्लेख मिलता है एक और किताब में, जिस किताब का नाम है, आपको बता दूं, उस किताब का नाम है कीर्तिलता। अब यहाँ पे पूछा गया है कि कीर्तिलता नामक किताब की पुस्तक की रचना किसने की थी, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर एट, ऋषिकेश जी बता रहे हैं डी है आंसर, बाकी लोग जल्दी से बताइए, जल्दी से बाकी लोग भी बताइए। साक्षी डी, आत्मबल का विश्वास, Mohit ji D, very good, ठीक है। तो तेरह सौ नब्बे में यह किताब लिखी गई थी विद्यापति के द्वारा, कवि विद्यापति के द्वारा तेरह सौ नब्बे में लिखी गई ये किताब है। और ये वो काल है जब आपको पता होगा कि मिथिला में आ, उस समय अगर बात करें तो मिथिलांचल में विद्यापति कवि जो है वो सबसे महान कवियों में गिने जाते हैं। और आज भी विद्यापति की जो रचना है वो मैथिल समाज में आज भी हर ओकेजन पर उनकी रचनाओं के ही, उनके द्वारा लिखे गए गीत ही गाए जाते हैं आज भी। तो कवि विद्यापति के द्वारा जो है वो कीर्ति लता लिखी गई थी, कवितावली है, एक तरह से कविताओं का संग्रह है ये। और इस कीर्ति लता की अगर हम लोग बात करें, काव्य की तरह है, महाकाव्य की तरह है, और उसी में बिहार शब्द का भी उल्लेख मिलता है। तो वेरी गुड, जिन लोगों ने डी आंसर दिए हैं आपके आंसर सही है, आठ का डी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों के सामने है, एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए, ठीक है। शिव सिंह के दरबारी कवि थे, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number nine, in which year did the Mughals make Bihar a province? Bihar को एक प्रांत बनाया था मुगलों ने, कौन से साल, ये पूछा गया है। चलिए जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। पंद्रह सौ अस्सी, सोलह सौ, सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ पचास और सोलह सौ अस्सी। तो बिहार को मुगलों ने एक अलग से प्रांत, प्रांत का मतलब है that is सूबा, उस समय सूबा कहा जाता था, और सूबा का जो हेड होता था, जो गवर्नर होता था, उसको सूबेदार कहा जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का राहुल जी ये बता रहे हैं, ऋषिकेश जी ये बता रहे हैं, चलिए बाकी लोग जल्दी से बताइए। तो वेरी गुड, आंसर 1580 होगा। बिहार में पटना में अकबर ने सॉरी खुद आक्रमण किया था, आपको पता होगा। और उसके बाद जाकर के फिर क्या हुआ था कि उसके बाद बिहार प्रांत को एक अलग से एक सूबा घोषित किया गया था। और आपको पता होगा कि मानसिंह को, मानसिंह को क्या बनाया गया था, सूबेदार यानी गवर्नर बना करके भेजा गया था बिहार में। मानसिंह जो है वो सूबेदार बना था, फर्स्ट था ये, फर्स्ट सूबेदार है मुगलों का। 1580 में मुगलों ने बिहार को एक अलग से प्रोविंस यानी सूबा बनाया, मानसिंह को सूबेदार बना करके भेजा। और मानसिंह ने जो अपनी कैपिटल है वो बनाई थी कहाँ पे, वो बनाई थी रोहतासगढ़ में। कहाँ पे कैपिटल बनाई थी, उसने बनाई थी रोहतासगढ़ में। आज भी मानसिंह के द्वारा बनाया गया वहां पे जो मंदिर है उसके अवशेष, हरिश्चंद्र मंदिर और भी बहुत सारे जो कंस्ट्रक्शन करवाए थे उसके अवशेष अभी भी मिलते हैं। तो वेरी गुड, जिन जिन स्टूडेंट ने ए आंसर दिया एक बार चेक कर लेते हैं। प्रफुल्ल झा आपका भी सही है, आपका भी सही है। छिहत्तर, हाँ पंद्रह सौ छिहत्तर में जीता था, पटना खुद गया था अकबर आक्रमण करने के लिए, वेरी गुड। उसके बाद बाई अकबर, वेरी गुड, आपने भी, ऋषिकेश ने, राहुल जी ने, आप लोगों ने भी सही आंसर दिए, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, आप लोगों का ये जो रिवीजन है उसका मेन मकसद है कि आप लोग का एक तरह से रिवीजन और प्रैक्टिस करा देना, बाकी आप लोग सभी स्टूडेंट्स की अच्छी तैयारी है, ठीक है, मुझे भरोसा है कि आप लोग हंड्रेड प्लस करके आएंगे, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, under the regulating act 1773।
ठीक है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 में बिहार सहित कुल कितने स्थानों पर प्रांतीय कमेटियों का गठन किया गया था? ठीक है, यहाँ पे आपको बताना है, under the regulating act 1773 provincial committees were formed in how many places including Bihar in 1774। यानी 1774 में कितने प्रांतों में प्रांतीय कमेटी बनाई गई थी? ठीक है, ये आपको बताना है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने। तो जल्दी से जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर 10 का, कितने प्रांतों में प्रांतीय कमेटी बनाई गई थी? ये मैंने लिखाया भी था शायद आप लोगों को बिहार स्पेशल में। ठीक है, बिहार स्पेशल में ज-, जब मैंने आ, एक स्टेट के रूप में बिहार के बनने की शुरुआत होती है वहां से लेकर के अभी तक का जो बिहार का जो लास्ट जो पार्टीशन हुआ था झारखंड वाला, वहां तक मैंने एक क्रोनोलॉजी लिखाई थी, आप लोगों को याद होगा। उसी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ये फैक्ट है, वहीं से ये क्वेश्चन मैंने जनरेट किया है। जल्दी से बताइए आपको कि बिहार में बिहार सहित टोटल कितने प्रांत बनाए गए थे। क्वेश्चन नंबर 11, सात प्लस एक आठ कह रहे हैं, कुछ लोग डी कह रहे हैं। बिहार सहित उस समय टोटल 6 प्रांत बनाए गए थे, प्रांतीय कमेटी बनाई गई थी 6 प्रांतों में। पूरे भारत पर अभी अधिकार नहीं हुआ था अंग्रेजों का, और ना ही पूरे भारत में अभी उन लोगों ने प्रोविंस पूरा सब जगह बनाया था। आपको पता होगा कि 1764 में जब बक्सर की लड़ाई को अंग्रेजों ने जीत लिया था, बैटल ऑफ बक्सर को जीत लिया था, तो वो एक ब्रिटिश ट्रेड कंपनी थी जो व्यापार करने के लिए भारत आई थी। उसका कोई एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर ऐसा नहीं था जो इंडिया में वो रूल कर सके, शासन करने वाला कोई प्रशासनिक व्यवस्था नहीं थी, और ना ही उसके पास ऐसा कोई कानूनी अधिकार था कि वो भारत में शासन कर ले। फाइनली वो ब्रिटिश ब्रिटेन में एक रजिस्टर्ड ट्रेड कंपनी थी और उसमें काम करने वाले जो सारे लोग थे वो ब्रिटेन के क्या थे, सिटीजन्स थे। तो वो भारत में शासन नहीं कर सकते थे क्योंकि वो ब्रिटिश सरकार के द्वारा रजिस्टर्ड एक कंपनी है, उसको व्यापार करने के लिए अधिकृत किया गया है, ना कि शासन करने के लिए। तो इसीलिए क्या करना था हमें, ये करना था, कानून में परिवर्तन करना था, और उसी कानून में परिवर्तन करके ये 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया था, और उसी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही 74 में जो है टोटल 6 अलग-अलग प्रांतीय कमेटी बनाई गई थी, इंक्लूडिंग बिहार। यानी बिहार उस समय भी एक प्रांत था, बंगाल अलग था और बिहार एक अलग प्रांत के रूप में किया गया था। तो टोटल 6 प्रांतों में ये प्रांतीय कमेटी बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर 10 का जो है वो ए नहीं होगा, किसी का नहीं है सही, इसका आंसर होगा सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर, अ, 10 का सी होगा। आप लोग एक बार रिवीजन कर लीजिए नोट्स का, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है कि he was, uh, Bihar He was not associated with a newspaper called Bihar Times, यानी बिहार टाइम्स नाम के समाचार पत्र से नहीं जुड़े थे। तो इसमें से आपको बताना है कि बिहार टाइम्स नाम के पत्रिका से, समाचार पत्र से कौन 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 नहीं जुड़े थे। यहाँ पे जल्दी से बताइए आप लोग। ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्या हुआ इसमें, तो इस क्वेश्चन के दो आंसर जो है वो होंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें क्या किया है, तो एक ऑप्शन मुझे और चेंज करना था इसमें, इनमें से कोई नहीं देना था, नन ऑफ द अबव। तो जल्दी से आपको बताइए कि कौन नहीं जुड़े हुए थे, कौन से दो लोग थे जो नहीं जुड़े हुए थे। दो आंसर होंगे इसके, ठीक है। ये बाई मिस्टेक ये क्वेश्चन में एक आंसर ही मुझे गलत देना था इसमें से। तो महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा ने तो शुरू किया था बिहार टाइम्स। इसी बिहार टाइम्स ने बिहार को एक सेपरेट स्टेट के रूप में बिहार को बनाने की डिमांड भी की थी। ये कब की घटना है? तो ये घटना है 1800, ठीक है, ये घटना अठारह सौ चौरानवे की, 1894 की घटना है। तो 11 का कुछ स्टूडेंट सी और डी कह रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, 11 का सी और डी दोनों होगा, ठीक है, ये बाई मिस्टेक। राजेंद्र प्रसाद भी बिहार टाइम्स से नहीं जुड़े थे और विशेश्वर सिंह भी नहीं जुड़े हुए थे, ये दोनों नहीं जुड़े थे। जो एसोसिएटेड थे वो कौन थे? महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा, और इन्हीं लोगों ने इसी अखबार के माध्यम से शुरू ही अठारह सौ चौरानवे में इन लोगों ने किया था, ठीक है, अठारह सौ चौरानवे में इन लोगों ने जो शुरू किया था, ये मकसद था कि बिहार को एक सेपरेट स्टेट के की डिमांड की जाए और उसके लिए उस डिमांड को रखने के लिए इन्होंने बिहार टाइम्स नाम के समाचार पत्र की शुरुआत की थी। महेश नारायण और सच्चिदानंद जुड़े हुए थे। बाद में डॉक्टर सच्चिदानंद, आपको पता होगा कि क्या कहलाए, बिहार, आ, इनको क्या कहा गया, आधुनिक बिहार के निर्माता। चलिए ठीक है, बिहार के जनक माने जाते हैं ना, आधुनिक बिहार के जनक माने जाते हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 11 का सी और डी दोनों होगा, दोनों ही नहीं जुड़े थे बिहार टाइम्स से। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 12 आप लोगों के सामने है, एक बार देख लीजिए। हाँ, अठारह सौ चौरानवे, राहुल जी वेरी गुड। हाँ बिल्कुल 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 सही बात है ऋषिकेश जी। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 12 है कि who propose the demand for a separate Bihar at the first session of the Bihar Regional Conference held in Patna in 1908, यानी 1908 में पटना में संपन्न बिहार प्रादेशिक सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन में किसने पृथक बिहार की मांग का प्रस्ताव रखा था? बिहार प्रादेशिक सम्मेलन हुआ था 1908 में पटना में, और इसमें पूछा गया है कि किसने बिहार को एक सेपरेट स्टेट बनाने के प्रस्ताव को रखा था इन्होंने इस सम्मेलन में। साक्षी कह रही है 12 का डी। चलिए बाकी लोग बताइए, बाकी लोग जल्दी से बताइए। मोहम्मद फखरुद्दीन कह रही है, साक्षी कह रही है मोहम्मद फखरुद्दीन होगा।
कुछ लोग कह रहे हैं, राहुल कुमार जी भी डी कह रहे हैं, एक स्टूडेंट कह रहे हैं बी होगा। चलिए देखते हैं। तो मोहम्मद फखरुद्दीन ने बिहार प्रांतीय सम्मेलन में, जो कि 1908 में कहाँ पे हुई थी, 1908 में हुई थी ये पटना में, और इसमें इन्होंने ये प्रस्ताव रखा और इस प्रस्ताव को क्या हुआ, तो सर्वसम्मति से इसे स्वीकार कर लिया गया, मान लिया गया कि हाँ बिहार स्टेट बनना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर होगा डी। जिन जिन लोगों ने सही आंसर दिए हैं वेरी गुड, आप लोगों का सही है। हसन ने समर्थन किया था, राहुल कुमार जी कह रहे हैं very good very good. Hasan इनाम इमाम ने इसका समर्थन किया, मोहम्मद फखरुद्दीन ने पेश किया, हसन इमाम ने इसका समर्थन किया इस प्रस्ताव का। चलिए वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर बारह का होगा डी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोगों के सामने है, देख लीजिए कि which British emperor announce the separation of Bihar and Odisha from Bengal and created a separate province. किस ब्रिटिश सम्राट ने बिहार एवं उड़ीसा को बंगाल से पृथक करके अलग प्रांत बनाने की घोषणा की? जल्दी से बताइए आप लोग कि कौन से ब्रिटिश सम्राट थे जिसने बिहार को एक अलग प्रांत बनाने की घोषणा की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के B B B B B आ रहे हैं, सभी लोगों के बी ही आ रहे हैं आंसर। वेरी गुड, बी होगा। आपको पता होगा कि जो जॉर्ज फिफ्थ है उसके समय में बुलाई गई थी दिल्ली दरबार, दिल्ली के लाल किले में। नेशनल मूवमेंट में आप लोगों ने पढ़े हैं। ये हुआ था, कब हुआ था? ये हुआ था 12 दिसंबर। कहीं पे मैंने शायद एक बार 28 दिसंबर बोला, वो गलती होगा, सॉरी उसके लिए मिस्टेक, वो थोड़ा सा निकल गया था। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था और इसी आयोजन में घोषणा की गई थी, अनाउंसमेंट की गई थी किस चीज की, तो बिहार को अलग प्रांत बनाया जाएगा बंगाल से। और आपको एक चीज बता दूं कि ये भारत में क्या था, ये था भारत में अभी तक ब्रिटिश सम्राट या महारानी का थर्ड दरबार था, तीसरी बार यहाँ पे दरबार का आयोजन किया गया था। ठीक है, तो ये तीसरा दरबार था ब्रिटिश क्राउन का, ये तीसरा दरबार था और उसमें दिल्ली में हुआ था ये लाल किले में 12 दिसंबर 1911 को। और इसी में बंगाल प्रांत को अलग करके, बंगाल प्रांत को तोड़ करके, ठीक है, बिल्कुल लॉर्ड हार्डिंग के समय हुआ था। उस समय आप लोगों को पता होगा लॉर्ड हार्डिंग हुआ करता था, भारत का वाइसराय हुआ करता था। और इस पे जब ये हाथी से जा रहे थे तो इस पे रास बिहारी आ, क्या कहते हैं उसको, रास बिहारी बोस थे शायद, और और भी कुछ क्रांतिकारी थे जिन लोगों ने इनके ऊपर क्या फेंका था, बम फेंका था, आप लोगों को पता होगा। ठीक है, चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर जो होगा वो होगा बी, वेरी गुड जिन लोगों ने आंसर दिए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है यहाँ पे कि Patna secretariat of Bihar started it work its work from which date. Bihar के पटना सचिवालय ने किस तिथि से अपना कार्य करना प्रारंभ किया? मार्च 22 मार्च 1912, 26 मार्च 1912, 1 अप्रैल 1912, 30 मार्च 1912। जल्दी से बताइए बिहार सचिवालय ने कब से काम करना शुरू किया? हाँ बोस थे, बोस थे, वेरी गुड, ठीक है, रास बिहारी बोस थे। महिला के बेस में लोग साड़ी पहन करके इन लोगों ने हाथी पे बम फेंका था, जा रहे थे हार्डिंग। तो चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। पटना सचिवालय ने कब से काम करना शुरू कर दिया, जिसको हम लोग ओल्ड सचिवालय कहते हैं। तो यहाँ पे कई सारे स्टूडेंट के डी आ रहे हैं, राहुल, साक्षी, ऋषिकेश जी का, सभी लोगों का डी ही आ रहा है, ज्यादातर स्टूडेंट्स का यहाँ पे डी ही आ रहा है, मोहित जी का भी डी ही आ रहा है। चलिए आत्मबल का विश्वास, चलिए आपका भी डी ही आ रहा है। तो एक अप्रैल 1912 से पटना सेक्रेटेरिएट ने काम करना शुरू कर दिया था, यानी एक स्टेट के रूप में बिहार ने काम करना शुरू कर दिया था। आज भी वो पुराना सचिवालय जिसको कहते हैं, पटना जाएंगे तो जो पुरानी वाली बिल्डिंग है जिसको आप पुराना सचिवालय कहते हैं, ये वही वाला है। तो 1912 से इसने काम करना शुरू किया था। तो क्वेश्चन नंबर 14 का डी आंसर होगा, वेरी गुड जिन जिन लोगों ने सही आंसर दिए हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 आप लोगों के सामने ये है, देख लीजिए कि in 1956 some parts of which district of Bihar were separated and given to West Bengal। यानी 1956 में, हालांकि इसको बिहार का विभाजन नहीं माना जाता है, आपको एक चीज बता दूं, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बनी थी जिसके तहत भारत में आधार तय करना था। अठारह कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरपन में बनी थी। राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया गया था, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बनाई गई थी। इसने उन्नीस सौ छप्पन में अपनी रिपोर्ट पेश की थी। उन्नीस सौ एक मिनट, ठीक है, इसकी बात अगर करें तो इसने अपनी जो रिपोर्ट है वो 1955 में पेश की थी शायद, ठीक है, और छप्पन में इसके आधार पर जो है राज्यों के गठन हुए थे। उस दौरान बिहार के कौन से जिले को अलग करके पश्चिम बंगाल को दिए गए थे कुछ भाग को, ये बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर बताइए। पंद्रह का बी बता रहे हैं कुछ स्टूडेंट्स, मोहित जी बी भी बी बता रहे हैं, साक्षी बी, राहुल जी बी, हाँ फजल अली की अध्यक्षता में, very good very good, Fazal Ali की अध्यक्षता में। चलिए तो बिहार के पूर्णिया जिले के कुछ एरिया को बंगाल को दे दिया गया था क्योंकि यहाँ पे बंगला भाषी लोग रहते थे। 1956 में ये घटना हुई थी और इसको हालांकि बिहार का विभाजन नहीं माना जाता है, पुनर्गठन माना जाता है इसको। विभाजन और पुनर्गठन में अंतर होता है। चलिए ठीक है, तो 15 का जो आंसर होगा वो बी होगा। जिन स्टूडेंट्स ने बी आंसर दिए हैं आपके सही है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 आप लोगों के सामने है। ठीक है, वेरी गुड। एक बार सेशन को आप लोग सभी स्टूडेंट्स लाइक कर दीजिए और क्वेश्चन नंबर 16 देखिए कि during the formation of Jharkhand state how much percent of Bihar land was separated from Bihar, यानी झारखंड राज्य के गठन के दौरान बिहार के कितने प्रतिशत, कितने प्रतिशत भूभाग को बिहार से अलग किया गया था। जल्दी से बताइए कि बिहार के कितने परसेंट एरिया को अलग किया गया था। यह है आज का बिहार और इससे मान लीजिए आज का झारखंड। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 का सी बता रहे हैं राहुल कुमार जी, आप साक्षी भी बता रहे हैं, आप भी बता रहे हैं, आपका नाम नहीं मुझे पता, आत्मबल का विश्वास लिखा हुआ है आपने। चलिए 16 के सी बता रहे हैं ऋषिकेश जी भी। चलिए तो वेरी गुड, क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर सी होगा। आपको पता होगा कि 15 नवंबर, 15 नवंबर नाइनटीन फिफ्टीन नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार का विभाजन हुआ था, जिसको हम लोग सेकेंड पार्टीशन ऑफ बिहार कहते हैं। इस दौरान बिहार के 18 डिस्ट्रिक्ट जो है वो बिहार से क्या हो गए थे, अलग किए गए थे। और ये जो लैंड एरिया की बात करें तो ये था 45.85% लैंड एरिया था और डिस्ट्रिक्ट कितने थे, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट, तो 18 डिस्ट्रिक्ट बिहार से अलग हुए थे। और इस तरह से बिहार का ये दूसरा विभाजन हुआ था और बिहार में शेष बच गए थे कितने, 38 जिले बच गए थे। ठीक है, क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर जो है वो होगा सी। आप लोगों ने सभी स्टूडेंट्स ने सी आंसर दिए। 55 जिला में से 18 जिला अलग किया गया था, 55 थे उस समय या 56 थे, 38 जिला था, अरवल बन चुका था। ये नवंबर में विभाजन है और अरवल शायद उससे पहले बन चुका था। 48.85 कौन कह रहे हैं, 45 होगा जी, 45.85। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर जो है वो सी है। उसके बाद जाकर के क्वेश्चन नंबर, अ, 17 का आप लोग बताइए। चलिए, the first independence chief minister of Bihar was, Bihar के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री थे। The first independent chief minister of Bihar was, Bihar के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री थे महामाया प्रसाद सिंह, भोला पासवान शास्त्री, अब्दुल गफूर, सतीश प्रसाद सिंह।
जल्दी से बताइए कि कौन कौन से इसमें से कौन मुख्यमंत्री जो थे वो बिहार के पहले निर्दलीय मुख्यमंत्री थे, किसी भी पार्टी के नहीं थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह का कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं ए, ठीक है, मोहित जी ए, ऋषिकेश जी ए, चलिए साक्षी ए बता रही है, राहुल जी ए बता रहे हैं। तो महामाया प्रसाद जो है वो बिहार के कौन थे? तो पहले उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ के दौरान ये बने थे और ये बिहार के क्या है तो फर्स्ट जो है प्रथम निर्दलीय इंडिपेंडेंट चीफ मिनिस्टर थे। अब भोला पासवान शास्त्री की बात करें तो ये जो है ये बिहार के फर्स्ट क्या है दलित चीफ मिनिस्टर, दलित सीएम थे ये बिहार के। सतीश प्रसाद की बात करें तो ये इस किस लिए फेमस है? शॉर्टेस्ट टेन्योर के लिए फेमस है, सबसे कम समय के लिए, सिर्फ पांच दिन रहे थे ये मुख्यमंत्री के रूप में। ये दलित मुख्यमंत्री, बिहार के पहले दलित मुख्यमंत्री, ये सबसे कम समय पे रहने वाले मुख्यमंत्री, ये कम समय के लिए सिर्फ पांच दिन के लिए रहे थे। महामाया प्रसाद जो है ये पहले निर्दलीय है, किसी पार्टी से संबंध नहीं था। और अब्दुल गफूर जो है वो क्या है तो ये बिहार के फर्स्ट मुस्लिम सीएम है। ठीक है, तो क्लियर हो गया, ये सारे चारों इंफॉर्मेशन याद कर लीजिए। महामाया प्रसाद बिहार के पहले निर्दलीय मुख्यमंत्री, अब भोला पासवान शास्त्री बिहार के पहले दलित मुख्यमंत्री, अब्दुल गफ्फार बिहार के पहले मुस्लिम चीफ मिनिस्टर और सतीश प्रसाद बिहार के सबसे कम समय तक रहने वाले सीएम और चाचा जी जो है वो बिहार के सबसे अधिक बार शपथ लेने वाले सीएम और बिहार में सबसे ज्यादा समय तक सीएम रहने का जो रिकॉर्ड है वो कुछ दिन में जो है वो श्री कृष्ण सिंह, स्वर्गीय श्री कृष्ण जी से छीन करके जो वर्तमान मुख्यमंत्री है माननीय नीतीश कुमार जी उनके पास आ जाएगा। फिलहाल उनके पास क्या है तो बिहार में सबसे ज्यादा बार शपथ लेने वाले मुख्यमंत्री और बिहार की पहली महिला और एकमात्र मुख्यमंत्री, महिला मुख्यमंत्री यानी वो है श्रीमती राबड़ी देवी। तो ये सब इंफॉर्मेशन आप लोग याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह के मुझे लगता है सबसे सभी लोगों ने सही आंसर दिए हैं। वेरी गुड, आप सभी लोगों के आंसर सही है। सत्रह का ए एस आर एस अड्डा, वेरी गुड, आपका भी सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। The first governor of Bihar before independence was, यानी स्वतंत्रता के पूर्व बिहार के प्रथम राज्यपाल थे। यानी आजाद जब देश नहीं हुआ था तो उस समय अगर बात करें जब 1936 से राज्यपाल वाला सिस्टम नया एक्ट के तहत, नए एक्ट के तहत 1936 में जब बिहार बना एक अलग से, क्या कहते हैं नए कानून के तहत 35 के एक्ट के तहत, तब जो है वो बिहार के पहले राज्यपाल कौन बने थे, गवर्नर, ये पूछा जा रहा है। तो जल्दी से बताइए कि बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे। क्वेश्चन नंबर 18।
अठारह का ए बता रहे हैं राहुल जी, उसके बाद जाकर के मोहित जी अठारह का बी बता रहे हैं। चलिए, यानी इसमें कंफ्यूजन क्यों है, कुछ लोग ए बता रहे हैं और कुछ लोग बी बता रहे हैं। चलिए, राहुल जी ए बता रहे हैं, आत्मबल का विश्वास बी बता रहे हैं। मॉरिस गार्नियर हैलेट 1937 से 38 के दौरान ये बने थे और ये बिहार के पहले गवर्नर माने जाते हैं, क्योंकि 1936 में बिहार एक अलग राज्य, एक पूर्ण राज्य के रूप में बना था उस समय के हिसाब से। तो मॉरिस गार्नियर हैलेट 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 जो है ये बिहार के पहले राज्यपाल बने थे। बाकी इन लोगों का बाद में कार्यकाल आता है, लेकिन जयराम दौलत राम के साथ एक चीज जुड़ जाता है, ये क्या होंगे, तो ये बिहार के फर्स्ट गवर्नर हुए और इनके साथ क्या जुड़ जाता है, तो इनके साथ जुड़ जाता है फर्स्ट गवर्नर, ये आफ्टर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस यानी स्वतंत्रता के बाद प्रथम गवर्नर बने थे जयराम दास दौलतराम। तो यहाँ पे साक्षी कुमारी 18 का डी कह रही है, नहीं ये पहले यहाँ पे मैंने बिहार के प्रथम राज्यपाल लिखा है, ना कि भारतीय राज्यपाल। तो भारतीय राज्यपाल या आजादी के बाद बिहार के प्रथम राज्यपाल अगर पूछे तो स्वतंत्रता के बाद प्रथम राज्यपाल जो है वो जयराम दास दौलतराम है, लेकिन स्वतंत्रता से पूर्व यहाँ पे एक टर्म जुड़ा हुआ है, तो ये उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस के दौरान इनका कार्यकाल रहा था। छत्तीस में बिहार ने एक राज्य के रूप में काम करना शुरू किया था। तो मॉरिस गार्नियर हैलेट जो है ये सैंतीस अड़तीस के दौरान बिहार के गवर्नर रहे थे। सैंतीस का चुनाव जो है आपको पता होगा इन्हीं के समय हुआ था, जब श्री कृष्ण सिंह जो है वो क्या बने थे, बिहार के मुख्यमंत्री बने थे। और श्री कृष्ण सिंह को मेजोरिटी मिली थी 107 सीटों पर कांग्रेस ने चुनाव लड़े थे, अट्ठानवे सीटों पर उन्होंने जीत हासिल की थी। और श्री कृष्ण सिंह, स्वर्गीय श्री कृष्ण सिंह जी ने मॉरिस गार्नियर हैलेट को ही कहा था कि आप हमें गारंटी दीजिए इस बात का कि आप इंटरफेरेंस नहीं करेंगे हमारे शासन में। इन्होंने गारंटी देने से इनकार कर दिया था और इन्होंने उसके बाद मोहम्मद यूनुस को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया था। मोहम्मद यूनुस सरकार तो बनाए थे, लेकिन उन्होंने वो बहुमत साबित नहीं जुटा पाए थे, बहुमत जुटा नहीं पाए थे, इसलिए उन्होंने त्यागपत्र दिया। उसके बाद जाकर के जब तात्कालिक जो है ब्रिटिश वाइसराय ने गारंटी दी श्री कृष्ण सिंह को कि नहीं ये इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, तब जाकर के श्री कृष्ण सिंह जी ने सरकार बनाई थी सैंतीस में। तो मॉरिस गार्नियर हैलेट उस वक्त का है जब उन्नीस सौ सैंतीस का चुनाव हुआ था बिहार में, और उस चुनाव में आपको पता होगा कि बिहार के एक सौ सीटों में से कांग्रेस 107 पे चुनाव लड़ी थी और अट्ठानवे सीटों पे जीते थे। मोहम्मद श्री कृष्ण सिंह सरकार बनाने से उन्होंने मना किया था। इंटरफेरेंस का वो चाहते थे कि इंटरफेरेंस ना हो, इसका मुझे वो चाहिए, वादा चाहिए लिखित में, उन्होंने नहीं दिया था। फिर जाकर के मोहम्मद यूनुस बने थे, फिर उन्होंने त्याग पत्र दिया था। तो ये सारी कहानी इन्हीं के समय हुई थी। तो ये याद रहेगा आप लोग को, मॉरिस गार्नियर हैलेट। और तो 18 का क्या होगा? 18 का ए होगा। वेरी गुड। हाँ, पीएम ही कहते थे उस समय, प्रीमियर कहते थे, प्रीमियर। हाँ, लॉर्ड लिनलिथगो ने वादा किया था। Very good, very good, very good Rishikesh ji. तो आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 18 हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ बढ़ते एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए और आगे बढ़ते हम लोग। क्वेश्चन नंबर 19 आप लोगों के सामने है। The first chairman of the Bihar legislative council was, Bihar Vidhan Parishad के प्रथम सभापति थे राजीव रंजन प्रसाद सिंह, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बाबू जगजीवन राम, भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा। इन चारों में से कौन बिहार विधान परिषद के पहले सभापति थे? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर। तो ऋषिकेश जी का ए आ रहा है, बाकी लोगों का देखते हैं क्या आता है। राहुल कुमार जी का भी ए आ रहा है। चलिए, तो वेरी गुड। राजीव रंजन प्रसाद जो है वो बिहार विधानसभा के प्रथम सभापति, फर्स्ट चेयरपर्सन या चेयरमैन कह लीजिए के रूप में जाने जाते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात करें तो ये इंडिया के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में जाने जाते हैं। इसके अलावा 1946 में क्या बने थे ये? 1946 में दो चीजें, एक तो संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष, सभा के फर्स्ट परमानेंट क्या कहते हैं उसको, प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन लिखिए असेंबली। उसके बाद जाकर के संविधान सभा के प्रथम स्थायी अध्यक्ष बने थे, परमानेंट अध्यक्ष बने थे। उसके बाद जाकर के 1946 में जब इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी, अंतरिम सरकार बनी थी नेहरू जी के का देख रेख में, तो उसमें राजेंद्र प्रसाद जो है वो कृषि मंत्री हुआ करते थे। उसके बाद जाकर के 1950 में 24 जनवरी को ये भारतीय गणतंत्र के क्या बने थे, पहले राष्ट्रपति बने थे। बाबू जगजीवन राम की बात करें तो बाबू जगजीवन राम जो है ये बिहार के, भारत के आ, क्या है ये, ये प्रथम जो है वो बने थे डेप्यूटी सी ए, क्या कहते हैं पीएम, यानी कि ये बने थे प्रथम उप प्रधानमंत्री। ठीक है, बाबू जगजीवन राम जो है वो प्रथम उप, उप प्रधानमंत्री बने थे। कब बने थे? 1979 में। उस समय मोरारजी देसाई जो है, मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री बने थे और बाबू जगजीवन राम जो है वो बने थे क्या, वो डेप्यूटी पीएम बने थे इंडिया के पहले डेप्यूटी पीएम। ठीक है, उसके अलावा अगर बात करें तो बाबू जगजीवन राम भी नेहरू जी के मंत्रिमंडल में 1946 में जो अंतरिम सरकार बनी थी तो उसमें लेबर मिनिस्टर यानी श्रम मंत्री हुआ करते थे बाबू जगजीवन राम। कहाँ के थे? सासाराम के, बिहार के थे। चलिए, तो इतनी इंफॉर्मेशन काफी हो जाएगी आप लोगों के लिए। आगे बढ़ते हैं, Question number twenty. Question number twenty से पहले आप लोगों को एक इंफॉर्मेशन दे दूं, ठीक है। जो स्टूडेंट जुड़े हैं एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और एक इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे देता हूं कि जब आप लोग तीस सितंबर, 30 सितंबर 2023 को, ठीक है, 30 सितंबर 2023 को पीटी दे करके आएंगे और जैसे पीटी देने के बाद आप आएंगे तो आप जो है वो मेंस की तैयारी में आप सभी लोग लग जाएंगे। उस दौरान क्या है कि आप लोग तो मेंस की तैयारी में लग जाएंगे और हम लोगों ने एक बेहतर प्लान आप लोगों के लिए तैयार किया हुआ है और वो तैयार ये है कि चाहे वो यूट्यूब पे कोई स्टूडेंट अभी हमें देख रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं या सब्सक्राइब किए हुए हैं, उनके लिए भी है और हमारे जो प्रीलिम्स के लिए स्टूडेंट है उनके लिए भी है कि हम लोग जो है वो 3 अक्टूबर से यानी कि थर्ड अक्टूबर से हम लोग क्या करने जा रहे हैं, थर्ड अक्टूबर 2023 से हम लोग क्या करने जा रहे हैं देख लीजिए। तो हम लोग लाने जा रहे हैं सिक्सटी नाइन्थ bpsc मेंस का बैच, मेंस, और इसमें आंसर राइटिंग भी साथ साथ होगी। ये होगा किसका? ये होगा जनरल स्टडी के लिए, जीएस के लिए। तो सिक्सटी नाइन्थ ये 3 अक्टूबर से होने जा रही है। इसमें डेली जो है वो 3 क्लासेस चलेगी, डेली जो है वो 3 क्लासेस चलेगी, ठीक है। उसके बाद जाकर के एक चौथी क्लास भी चलेगी और वो होगा किसका, तो होगा एसए का। तो 5 अक्टूबर से हम लोग जो है 5 अक्टूबर 2023 से, फिफ्थ अक्टूबर 2023 से हम लोग लाने जा रहे हैं कौन सा, तो हम लोग लाने जा रहे हैं सिक्सटी नाइन्थ और सेवेंटीथ bpsc के लिए आ, हम लोग लाने जा रहे हैं एसए का बैच, एसए यानी निबंध का बैच।
ठीक है, ये पाँच अक्टूबर से और ये डेली शाम को छह बजे से चलेगी, छह से साढ़े आठ, नौ तक, जितना तक जो टॉपिक की डिमांड हो जिस दिन का, उस हिसाब से ये चलेगी। इन दोनों प्रोग्राम की अगर हम लोग बात करें तो इस दोनों प्रोग्राम में आंसर राइटिंग जो होगा वो सबसे ज्यादा फोकस होगा हमारा आंसर राइटिंग पे, यानी हम लोग जीएस में भी डेली आंसर राइटिंग कराएंगे, दो जो टीचर अपना लेक्चर डिलीवर करेंगे साथ साथ वो आंसर भी कराएंगे, जो टीचर एसे डिलीवर करेंगे लेक्चर वो साथ साथ एसे राइटिंग भी क्लास के ही अंदर करेंगे। तो आप लोग जरूर जुड़िएगा हम लोग के। और हम लोग एक चीज बता दूं कि हम लोगों ने सबसे अच्छी टीम तैयार की है, चाहे वो दिल्ली हो चाहे पटना की बात करें तो bpsc की सबसे बेहतर टीम हम लोगों ने तैयार की है। तो तीन अक्टूबर से हम लोगों का जीएस का मेंस स्टार्ट हो जाएगा और पांच अक्टूबर से हम लोग का एसे स्टार्ट होने जा रही है। तो आप लोग तीस सितंबर को जब आप लोग दे के आएंगे तो आप लोग जरूर जुड़िएगा। आगे बढ़ते हम लोग अब जाकर के हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आप लोग के सामने है कि the first chief justice of Patna high court was, यानी पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे सर सैयद फजल अली, भारतीय न्यायाधीश थे, इंडियन वर्ड जोड़ दिया, the first chief justice of Patna, the first Indian chief justice of, first Indian chief justice of Patna high court, Patna उच्च न्यायालय के प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश थे। जल्दी से बताइए आप लोग कौन थे, पूरी तरह से भारतीय की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, चलिए क्वेश्चन नंबर बीस का प्रिया कुमारी वेरी गुड ए बता रही है, देखते हैं एक बार चेक करते हैं। अभी मोहित जी ए बता रहे हैं, ठीक है, ऋषिकेश जी ए बता रहे हैं, आत्मल का विश्वास साक्षी जी भी ए बता रहे हैं। चलिए देखते हैं बाकी लोग जल्दी से आंसर दीजिए। बीस का ए साक्षी बता रहे हैं, ऋषिकेश जी चामियार फर्स्ट थे बता रहे हैं, चामियार तो अंग्रेजी वाले में फर्स्ट थे, इंडियन वाले की बात करिए, ठीक है। चलिए तो वेरी गुड, जिन जिन लोगों ने ए आंसर दिया है, सर सैयद फजल अली जो है ये कौन थे, तो ये भारत के पहले भारतीय पटना हाईकोर्ट में पहले ऐसे भारतीय व्यक्ति थे जो chief justice of Patna high court बने थे। उसके बाद जाकर के इनको उन्नीस सौ तिरपन पचपन के दौरान जो है ये फजले अली कमेटी में भी थे और फजले अली या फजल अली कम, कमीशन बनाई गई थी। और इस कमीशन का क्या काम था, ये कमीशन जो बनाई गई थी ये स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के लिए बनाई गई थी और ठीक है, और इसमें हृदयनाथ कुंजरू एच एन।
कुंजरू और के एम पानीकर, के हृदयनाथ कुंजरू और के एम पानीकर जो थे ये इसके सदस्य थे, के एम पन्नीकर के सदस्य थे। स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक जो तिरपन में बनी थी और जिसने पचपन में अपनी रिपोर्ट दी थी, सॉरी ठीक कर लेंगे, पचपन में अपनी रिपोर्ट दी थी। सर सैयद फजल अली, वही फजल अली है जो कि भारतीय, प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश भी है पटना हाई कोर्ट के। ये बाकी सबके सब मुख्य न्यायाधीश रहे लेकिन अलग अलग काल अवधि में रहे हैं। इनका कोई ऐसा जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंस नहीं है, इन्हीं का है सर सैयद फजल अली। तो इन्हीं को पूरा हम लोगों ने एक्सप्लेन कर दिया। चारों ऑप्शन को तब एक्सप्लेन किया जाता है जब बाकी चारों से भी क्वेश्चन बनने की संभावना होगी। चलिए तो वेरी गुड, आप देखते हैं आप लोगों ने कितने लोगों ने ए आंसर दिए हैं। राहुल कुमार जी बी कह रहे हैं, बी नहीं होगा, राहुल कुमार जी ए होगा। क्लिम, आ, अगर बात करें क्लिफोर्ड मनमोहन अग्रवाल की तो ये 1948 में बने थे, 1948 और 50 के दौरान बने थे, जबकि फजल अली जो थे वो 43-46 के दौरान बने थे। फजल अली कब बने थे? ये 1943-46 के दौरान पटना हाईकोर्ट में थे। ठीक है, क्लियर है। जबकि इनके बाद जाकर के 48 और 50 के दौरान जो है ये बने थे कौन? मनमोहन, क्लिफ एंड मनमोहन अग्रवाल 1948 और 50 के दौरान रहे थे। तो फजल अली 43-46 के दौरान रहे थे, इसीलिए ये पहले भारतीय माने जाएंगे। क्लियर हो रहा है आप लोगों का? तो बी वाले समझ गए होंगे राहुल जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर 20 का जो आंसर है वो है आपका ए। चलिए अब जाकर के क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है आप लोग का, देखिए। The first Sikh guru to visit Bihar was, Bihar की यात्रा करने वाले वाला कर दिया हम लोग, थोड़ा सा रिस्पेक्ट देना चाहिए, प्रथम सिख गुरु थे, ठीक है, थोड़ा सा उनके लिए सम्मान होना चाहिए, ठीक है। तो बिहार की यात्रा करने वाले प्रथम सिख गुरु थे। गुरु नानक, गुरु हरकिशन, ये अलग अलग काल में गुरु रहे हैं। गुरु तेग बहादुर नौवें गुरु थे, गुरु गोविंद सिंह दसवें गुरु थे। अब आपको बताना है कि पहले इनमें से सिख गुरु कौन थे जिन्होंने बिहार की यात्रा करी थी। क्वेश्चन नंबर 21 ए बता रहे हैं आत्मबल का विश्वास। चलिए question number 21, the first Sikh guru to visit Bihar was, Bihar की यात्रा करने वाले पहले सिख गुरु थे। चलिए बताइए जल्दी से, बिहार की यात्रा करने वाले। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 कौन कौन से स्टूडेंट ने, प्रिया कुमारी ए बता रही है, ऋषिकेश जी ए बता रहे हैं, साक्षी ए बता रही है, चलिए बाकी लोग भी ए बता रहे हैं। चलिए।
तो गुरु गोविंद सिंह की जो जीवनी लेखक है, जो उनके बारे में जगह जगह पे उनके बारे में लिखा है, उनका ये कहना है, ये चूंकि प्रथम गुरु थे, कि इन्होंने राजगीर, पटना साहिब, हालांकि साहिब बाद में कहलाए गुरु गोविंद सिंह के नाम पे पटना, उसके बाद जाकर के मुंगेर, भागलपुर, भागलपुर, उसके बाद जाकर के इनके और भी कुछ जगहों पे, जैसे गया, ठीक है, गया, कहलगांव, राजमहल, इन सब एरिया के गया, कहलगांव, ठीक है, राजमहल क्षेत्र जो कि आज के झारखंड में है, इन सब में यात्रा का वर्णन मिलता है, चर्चा मिलती है, ठीक है। आदरणीय गुरु गोविंद सिंह जी के प्रथम गुरु थे और इनके नाम पे बिहार में नानक कुंड भी है जो कि गर्म जल का कुंड है। आप लोग एक बार देख लीजिएगा कहाँ पे है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 का ए होगा, गुरु नानक इनका आंसर है, प्रथम सिख गुरु थे। अगर अन्य गुरुओं की बात करें जिनका उल्लेख मिलता है तो नाइन्थ गुरु यानी नौवें गुरु थे गुरु गोविंद, गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर जो है वो असम और बंगाल की यात्रा पे थे और उस दौरान जो है वो पूरे परिवार के साथ जो है आ, बंगाल और असम की यात्रा पे यानी पूर्व की यात्रा पे थे। उस समय जो गुरु माता थी यानी इनकी जो पत्नी थी, तो गुरु माता जो है उस समय गर्भवती थी और उनकी जो उनका जो स्वास्थ्य था वो इजाजत नहीं दे रहा था कि वो और कुछ आगे ट्रेवल करे। तो उस समय पटना में अपने कुछ विश्वसनीय सेवकों की देखरेख में गुरु माता को यहीं पे रख करके जो नौवें गुरु थे वो आगे बढ़ गए थे और इसी दौरान पटना में ही गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था और बाद में ये क्या बने थे, उस समय गोविंद कहा गया, गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, जो बाद में सिखों के दसवें और सिख समुदाय के दसवें और अंतिम गुरु गोविंद सिंह बने थे, आपको पता होगा। और जब ये गुरु बन गए थे तो अपने जन्म स्थान जो पटना साहिब है उसके लिए इन्होंने कुछ मनसब भी भेजे थे, कुछ लोगों को इन्होंने एक धार्मिक समूह को भी वहां की यात्रा के लिए उन्होंने भेजा था। तो इस तरह से इन तीनों गुरुओं का संबंध बिहार से मिलता है, उल्लेख मिलता है, तीनों की अलग अलग कहानियां हैं, आप लोगों को पता होगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर जो है वो ए है। आप लोग एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ बढ़ते हैं। राजगीर में है नानक कुंड, राहुल कुमार जी वेरी गुड, आप लोगों का जीके चेक कर रहा था, आप लोग के सही है, वेरी गुड।
ब्रह्मकुंड में स्नान करने गए थे अभी मेला में। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, the first scholar for from Bihar to receive the Jnanpith award. Jnanpith पुरस्कार पाने वाले बिहार के प्रथम विद्वान थे रामधारी सिंह दिनकर, फणीश्वर नाथ रेणु, गोपाल सिंह नेपाली, नलिन विलोचन शर्मा। एक एक ऑप्शन को उठाने के लिए मुझे याद करना पड़ा कि बिहार के कौन कौन साहित्यकार है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 22 के एक स्टूडेंट का आ गया आंसर, दो स्टूडेंट का आ गया आंसर। चलिए बाकी लोग दीजिए आंसर जल्दी से। चलिए प्रिया 22 का ए बता रही है। हाँ, ब्रह्मकुंड मलमास मेला, वेरी गुड। चलिए राहुल जी ए, साक्षी ए। चलिए तो रामधारी सिंह दिनकर जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था कब? 1972 में। किस लिए दिया गया था? उर्वशी नाम की रचना इन्होंने की थी। हालांकि ये वीर रस के कवि हैं, सुन लीजिए ध्यान से, वीर रस के कवि है, लेकिन इसमें उन्होंने विरह, प्रेम, त्याग इत्यादि की चर्चा की है। उर्वशी कौन है? तो स्वर्ग से आई एक अप्सरा है, उसकी कहानी है ये पूरा का पूरा उर्वशी। और 1972 में इसी के लिए रामधारी सिंह दिनकर को क्या दिया गया? वीर रस के कवि थे हालांकि, लेकिन इन्होंने इसमें उन्होंने करुणा, प्रेम, बाकी चीजों का वर्णन किया है। तो उर्वशी के लिए 1972 में इनको मिला था रामधारी सिंह दिनकर को। रामधारी सिंह दिनकर की अगर बात करें तो बेसिकली ये कहाँ के हैं? तो ये है, इनका जन्म हुआ था बेगूसराय के सिमरिया में। सिमरिया जानते हैं, जहाँ पे नहाने जाते हैं गंगा के किनारे। तो बेगूसराय के सिमरिया गांव में इनका जन्म। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो रामधारी सिंह दिनकर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता उन्नीस सौ बिहार के 1972 में इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार, जो कि भारत में साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है, उससे सम्मानित किया गया था। तो देखते हैं आप लोगों में से कौन-कौन स्टूडेंट सही आंसर दिए हैं। वेरी गुड, लगभग 5 स्टूडेंट ने सही आंसर दिए हैं, 6 स्टूडेंट ने, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 है कि बिहार में प्रेस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बिहार में प्रेस के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, Which of the following is not correctly matched with respect to the press in Bihar या development of press in Bihar? ये मेंस का पूरा का पूरा एक टॉपिक बनता है, बिहार में प्रेस का विकास। जैसे बिहार के महिलाओं का योगदान पूछ देगा, बिहार में आधुनिक शिक्षा का विकास पूछा हुआ है, तकनीकी शिक्षा का विकास मेंस में पूछा हुआ है, तो बिहार में प्रेस का विकास भी आपसे पूछ सकता है आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान। ठीक है, तो चलिए, तो यहाँ पे हम लोग पहले पीटी को देखते हैं। फर्स्ट हिंदी दैनिक सर्वहितैषी, सर्वहितैषी फर्स्ट इंग्लिश डेली, प्रथम अंग्रेजी दैनिक सर्च लाइट, प्रथम हिंदी साप्ताहिक बिहार मित्र, और उसके बाद जाकर के चारों में बताइए बिहार मित्र, और उसके बाद प्रथम अंग्रेजी साप्ताहिक द बिहार हेराल्ड। चारों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? चलिए तेईस का सी कह रही है प्रिया, कह रही है सी, बाकी लोग भी कह रहे हैं सी। चलिए 1874 में ये अखबार प्रकाशित हुई थी, 1874 में, जो बिहार की प्रथम हिंदी साप्ताहिक थी, लेकिन इसका जो नाम था वो नाम था बिहार बंधु। ठीक है, बस थोड़ी सी कलाकारी की है ताकि आप लोगों को रटाया जा सके, याद कराया जा सके, सब फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, आपको याद होना चाहिए। बाकी सर्वहितैषी की बात करें तो सर्वहितैषी वो बिहार की प्रथम हिंदी दैनिक है, ये 1882 में प्रकाशित हुई थी। बिहार की जो पहली अंग्रेजी दैनिक है सर्च लाइट, ये अठारह सौ, ठीक है, 1874 में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, पहले प्रकाशित हुई थी 1874 में। 1874 में ही बिहार बंधु प्रकाशित हुई थी जो कि साप्ताहिक पत्रिका थी, और 1875 में बिहार हेराल्ड जो थी वो 1875 में प्रकाशित हुई थी, जो क्या थी, बिहार की पहली इंग्लिश वीकली मैगजीन हुआ करती थी या न्यूज़पेपर जो कह लीजिए। ठीक है, तो ये है आपकी कहानी यहाँ पे। तो यहाँ आंसर जो है वो सी है। हिंदी साप्ताहिक का नाम, प्रथम जो बिहार की हिंदी साप्ताहिक थी जो 1874 में पब्लिश हुई थी उसका नाम बिहार बंधु था, ना कि बिहार मित्र था। तो 23 का कौन सा होगा आंसर? 23 का होगा सी। एक देखते हैं कौन कौन से स्टूडेंट ने सही आंसर दिया। वेरी गुड, बिहार बंधु वीकली, हाँ बिल्कुल वेरी गुड, हाँ वीकली तो लिखा हुआ है। चलिए चलिए, अमृतेश कुमार जी सी बिल्कुल सही है, प्रिया आप लोग के भी सभी लोगों के सही है। चलिए वेरी क्वेश्चन नंबर 24 आप लोगों के सामने है। देखिए क्वेश्चन नंबर 24 है कि in which city was the first municipality established in Bihar. ठीक है, बिहार के किस शहर में प्रथम नगर निगम की स्थापना की गई थी? ये गलती से यहाँ पे डेट वगैरह सब आ गया है। चलिए आप लोग जल्दी से बताइए कि कौन से सिटी में बिहार की पहली नगर निगम की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर जरूर जल्दी से बताइए। Guru Prasad Sen, Bihar Herald, very good very good very good. चलिए तो क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर बताइए। पटना, आरा, भागलपुर, बक्सर, कहाँ पे पहली म्युनिसिपैलिटी यानी नगर पालिका? राहुल कुमार जी कह रहे हैं बी होगा, ऋषिकेश जी भी कह रहे हैं बी होगा, आत्मबल का विश्वास भी कह रहे हैं बी होगा।
आरा। चलिए साक्षी भी कह रही है, तो आरा में पहली, ये गलती से मैंने यहाँ पे, मुझे ये मिटाना चाहिए था, ये मैंने मिटाया नहीं ऑप्शन, ठीक है। तो अठारह सौ पैंसठ है, अठारह सौ पैंसठ में पहली नगर पालिका की स्थापना आरा में की गई थी। तो 24 का जो आंसर होगा वो होगा बी। चलिए 25, बिहार की प्रथम सिंचाई परियोजना, इसको लेकर के ऋषिकेश जी ने टेस्ट में डाउट किया था। अब अभी भी ऋषिकेश जी अब बताइए 24 का, 25 का बताइए कि बिहार का जो पहला प्रोजेक्ट है इरिगेशन प्रोजेक्ट, गंडक, रिहंद, कोसी और सोन, इसमें से जल्दी से बताइए कौन सा है। इस पे कुछ स्टूडेंट्स ने टेस्ट के दौरान डाउट किया था, जल्दी से बताइए आप लोग। 25 का बी राहुल कुमार जी कह रहे हैं गंडक, देखते हैं कहाँ से लाया ये। प्रिया भी कह रही है गंडक होगा, अमृतेश भी जी कह रहे हैं गंडक होगा, राहुल कुमार जी भी कह रहे हैं गंडक होगा, जबकि 25 का ऋषिकेश जी लगता है इस बार मूड में है, सही क्वेश्चन करने के मूड में है। चलिए साक्षी भी कह रही है 25 का ए होगा, यानी इन लोगों ने बिहार स्पेशल मन लगा करके पढ़े हुए हैं। गंडक प्रोजेक्ट, सोन जो परियोजना है वो बिहार की आज़ादी से पहले की है, अठारह सौ तिहत्तर चौहत्तर की प्रोजेक्ट है सोन प्रोजेक्ट, ठीक है। सिंचाई के लिए सोन में पहली बार जो नहर वगैरह सब बनाई गई थी, परियोजना शुरू किया गया था सोन प्रोजेक्ट, वो अठारह सौ तिहत्तर चौहत्तर, जब मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट का कॉन्सेप्ट भी नहीं आया था। जबकि जिस सोन को, जिस गंडक को आप कह रहे हैं बिहार का पहला प्रोजेक्ट, वो उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर का है, सौ साल नब्बे साल का लगभग अंतर है, देख लीजिए। तो ये आज़ादी से बहुत पहले ये प्रोजेक्ट बनी थी सोन प्रोजेक्ट। आपके किताब में ज़्यादातर इसका ईयर मेंशन होता है बिहार स्पेशल के किताब में, इसीलिए आप लोग इसको याद कर लेते हैं, आपको लगता है कि ये सब बाद के प्रोजेक्ट है, लेकिन सोन परियोजना अठारह सौ तिहत्तर चौहत्तर की है, बहुत पुरानी प्रोजेक्ट है। इसके अंतर्गत सिंचाई की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे इरिगेशन भी मेंशन कर दिया, मैंने हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहीं नहीं लिखा है, मैंने जानबूझ करके इरिगेशन लिखा है ताकि आप सही कर सके। तो सही है इसका सोन प्रोजेक्ट, जो कि सोन नदी पे बनाई गई अठारह सौ तिहत्तर चौहत्तर में, और बिहार के जो दक्षिणी का जो पठारी क्षेत्र है उन क्षेत्रों में इससे सिंचाई होती है, उस समय किया गया था ये। तो ठीक है, क्लियर है। हाँ, गंडक सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। चलिए वेरी गुड। आगे क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 यहाँ पे देख लीजिए कौन सा है कि बिहार में प्रथम दूरदर्शन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था। Where was the first Doordarshan Kendra established in Bihar. तो बिहार का पहला दूरदर्शन केंद्र जल्दी से बताइए आप लोग कहाँ पे स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 26, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए।
छब्बीस का ए बता रहे हैं कुछ स्टूडेंट, चलिए बाकी देखते हैं। छब्बीस का ए बता रहे हैं, राहुल जी भी ए बता रहे हैं, अमृतेश कुमार जी मुजफ्फरपुर, ऋषिकेश जी भी बता रहे हैं मुजफ्फरपुर। तो मुजफ्फरपुर ही इसका आंसर है। मुजफ्फरपुर में 1978 में स्टैब्लिश, 78 में 1978 में दूरदर्शन केंद्र बनाई गई थी बिहार में, और उसके बाद दूसरा दूरदर्शन केंद्र 1990 में पटना में बना था। ठीक है, तो इस तरह से बिहार का जो फर्स्ट दूरदर्शन केंद्र होगा वो होगा पटना, ये सॉरी मुजफ्फरपुर, और वो होगा उन्नीस सौ अठहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी एट। तो देखते हैं आप लोगों में से कौन-कौन स्टूडेंट्स ने सही आंसर दिया है। प्रिया आपका भी सही है, वेरी गुड। चलिए बाकी लोगों का भी सही है। फिर क्वेश्चन नंबर 27 आप लोगों के सामने है कि किस वंश के शासकों ने बौद्ध भिक्षुकों के बिहार में के लिए, के लिए थोड़ा सा एक वर्ड रह गया है, which dynasty had the rules, rule, which dynasty had the rulers built cave in Bihar for Buddhist monk। ठीक है, ये सही है, चलिए चल जाएगा ये इतना ट्रांसलेट। किस वंश के शासकों ने बौद्ध भिक्षुकों के लिए बिहार में गुफाओं का निर्माण कराया था? जल्दी से बताइए आप लोग क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर। कौन थे? आत्मबल का विश्वास, एक बार अपना नाम बता दीजिए, क्या नाम है आपका? बार बार मैं आपको आपके उस नाम से बुला रहा हूँ जो आपने अपने रखे हुए हैं ईमेल पे। साक्षी सत्ताईस ए, अमृतेश जी सत्ताईस का ए बता रहे हैं, ऋषिकेश जी सत्ताईस का ए बता रहे हैं, ठीक है, प्रिया भी सत्ताईस का ए बता रही है, वेरी गुड। बाकी लोग भी बताइए जल्दी से। चलिए चलिए सत्ताईस का ए, सभी लोग का ही सत्ताईस का ए है, इसका मतलब सही है, आप लोगों को याद है। तो गुफा बनाने के प्रमाण दो राजाओं के मिलते हैं, कौन? एक अशोक। अशोक कौन से धर्म के लिए? बौद्ध मॉन्क्स के लिए, बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए ये बनाते हैं। कहाँ पे? तो ये बनाते हैं गया के क्षेत्र में। गया और आज का जो ये जहानाबाद का जो क्षेत्र है वहीं पे है, बराबर की गुफा, राइट, उस क्षेत्र में। उसके बाद जाकर के अशोक के बाद उनका जो पोता था उसका नाम था दशरथ, और दशरथ जो है वो किसको मानता था? वो मानता था आजीवक संप्रदाय को, जिसके संस्थापक मक्खली गोसाल थे महात्मा बुद्ध के समय। तो उस आजीवक संप्रदाय के लिए दशरथ ने गुफा बनाए थे जो महात्मा अशोक के पौत्र थे, और अशोक ने महात्मा बौद्ध धर्म के ऋषि मुनियों के तपस्या के लिए बनाए थे। कहाँ पे? तो बराबर की गुफा है, जहानाबाद से लेकर के गया तक जो पहाड़ी है उसी में कई सारे गुफाएं हैं यहाँ पे, ठीक है। तो बौद्ध और आजीवक संप्रदाय के लिए, और ये दोनों अशोक और दशरथ कौन है? मौर्य साम्राज्य के शासक है, प्रतापी शासक। तो very good, very good, very good.
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 27 का ए आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 देख लीजिए आप लोग कौन सा है। अरे लोरिया अरेराज, लोरिया नंदगढ़, रामपुरवा और बसाड़ से प्राप्त अशोक के एकाश्म। एकाश्म का मतलब होता है एक ही पत्थर को काट कर घिस कर बनाई गई मूर्ति। इसको मतलब ये स्तंभ यानी पत्थर को जोड़ा नहीं गया बल्कि एक ही पत्थर को प्रॉपर काट के शेप कर, शेप करके प्रॉपर शेप दे करके एक वो बनाई गई है, पिलर बनाई गई है। तो इसमें से ये बताना है कि इसके लिए कौन से पत्थर का इन्होंने इस्तेमाल किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर बताइए जल्दी से आप लोग। प्रश्न संख्या 28 का उत्तर बताइए आप लोग। तो कुछ स्टूडेंट 28 का ए बता रहे हैं, देखते हैं सही है यानी साक्षी, बाकी अमृतेश जी सभी लोग ए बता रहे हैं। धूसर बलुआ पत्थर जो उत्तर प्रदेश के क्षेत्र से लाए गए थे, आज का जो उत्तर प्रदेश का जो आ, एरिया है वहां से ये पत्थर लाए गए थे, ठीक है, और ये बनाया गया था। और ये सब के सब जो पिलर है वो बिहार पे अलग अलग जगहों पे मिलता है। एक ऐसा राजा जो पिलर या इंस्क्रिप्शन अभिलेख, जो पत्थर पे अभिलेख लिख करके अपने राजकीय शासन के जो आदेश होते थे वो जारी करते थे, जिसमें से लोरिया अरेराज जो कि पूर्वी चंपारण में है, आपको पता होगा कहाँ पे है, पूर्वी चंपारण में। उसके बाद जाकर के लोरिया नंदगढ़ और रामपुरवा जो है, ये पिलर जो है ये पत्थर का, ये कहाँ पे है, ये पश्चिमी चंपारण में है। और उसके बाद जाकर के बसाड़ जो है ये वैशाली में है। ये सब के सब बिहार में है। ये सब के सब पिलर नहीं है बल्कि इस पिलर के साथ ही इसके ऊपर क्या है, स्तंभ के ऊपर इंस्क्रिप्शन है, यानी इंस्क्रिप्शन यानी अभिलेख है, और अभिलेख यानी शासकीय आदेश इसमें जारी किया गया। और शासकीय आदेश जारी करने वाले जो है ये सबके सब जो अभिलेख है ये मौर्य वंश के सम्राट अशोक के द्वारा जारी किया गया था, उनके द्वारा एस्टेब्लिश करवाए गए थे यहाँ पे। और ये सब के सब क्या है, शासकीय आदेश है। और अभिलेख के माध्यम से शासकीय आदेश देने वाले अशोक जो है वो इतिहास के पहले शासक है। चलिए आगे, बाकी इनके भाषा के प्रयोग के बारे में आपको पता होगा कि जिस क्षेत्र की जो स्थानीय भाषा थी और लिपि थी उसी का इन्होंने प्रयोग किया है उन लिपियों का। जैसे कि आप देखेंगे तो बिहार के क्षेत्र में जो है पूर्वी भारत में जो जो अभिलेख है उनके वो सारे जो है वो ब्राह्मी लिपि में है। उसके बाद जाकर के भारत के जो पश्चिमी भाग में है उसमें खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है। और आज का पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो क्षेत्र है वहां पे इन्होंने ग्रीक और अरमाइक लिपि का प्रयोग किया है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, क्योंकि जिस क्षेत्र के लोग जो भाषा समझते थे उसी के अनुसार उनका शासन जो है वो आज के अशोक का शासन आज के अफगानिस्तान तक था। चलिए, तो वेरी गुड, जिन जिन स्टूडेंट्स ने ए आंसर दिया है आप लोगों के आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 28 का ए होगा। क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं आप लोगों का कौन सा है। हाँ।
बलुआ पत्थर, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट्स सही आंसर दे रहे हो, बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हैं आप लोग। आगे, Who built the tomb of Malik Ibrahim in Bihar Sharif in 1353? यानी अब आर्ट एंड कल्चर के सारे क्वेश्चन है, देख लीजिए सब आ रहे हैं क्वेश्चन। तेरह सौ तिरपन में बिहार शरीफ, ये हिस्ट्री के क्वेश्चन नहीं है, आर्ट एंड कल्चर के मैंने अलग क्वेश्चन बनाए थे आप लोगों के लिए, तो देख लीजिए अठारह सौ ये तेरह सौ तिरपन में बिहार शरीफ में मालिक मलिक इब्राहिम के मकबरे का निर्माण किसने करवाया था? मलिक काफूर, दाऊद मलिक, बख्तियार खिलजी, मान सिंह। मलिक इब्राहिम कौन थे? तो सूफी संत थे, और इनके मकबरे का निर्माण किसने करवाया था ये पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर जल्दी से बताइए, क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर। सैयद दाऊद मलिक या फिर मलिक काफूर या बख्तियार खिलजी या मान सिंह, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर। 29 के बी बता रहे हैं कुछ स्टूडेंट ने अपना नाम ही रख लिया लूसेंट स्टडी, साक्षी भी बता रही है बी, राहुल भी बता रहे हैं, राहुल जी भी बी, अमृतेश कुमार जी भी बी बता रहे हैं, बाकी लोग भी, ऋषिकेश लोग भी बी बता रहे हैं। चलिए, तो तेरह सौ तिरपन में सैयद दाऊद मलिक, सैयद दाऊद मलिक ने तेरह सौ तिरपन में ये मकबरे का निर्माण कराया था सूफी संत मालिक मलिक इब्राहिम का बिहार शरीफ में ये मकबरा अभी भी आपको दिखाई देता है। तो क्वेश्चन नंबर 29 का बी होगा। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 30, पादरी की हवेली और बांकीपुर चर्च का निर्माण किस शैली में किया गया, किस स्टाइल में किया गया? शैली का मतलब है यहाँ पे स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर की बात हो रही है यहाँ पे। तो हॉलैंड शैली है, गोथिक शैली है, ब्रिटिश शैली है और पुर्तगाली शैली है। इसमें से किस शैली का, किस स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर का उपयोग किया गया है? पटना में जो पादरी की हवेली है और बांकीपुर चर्च जो है पटना में, इसमें कौन सी शैली में ये बनाई गई है? चलिए बताइए जल्दी से, भवन निर्माण की कौन सी शैली का यूज किया गया? हॉलैंड शैली, ब्रिटिश शैली, गॉथिक शैली और पुर्तगाली शैली। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर। तीन स्टूडेंट्स के अभी तक आंसर आए हैं, चार स्टूडेंट्स के आगे answer. Priya B, Lucent study, सभी लोगों का बी ही आ रहा है। गोथिक शैली बेसिकली क्या था ये देख लीजिए। गोथिक शैली में आपको बता दूं कि गोथिक शैली में कुछ इस तरह का बनता था, यानी कि बड़े बड़े ऐसे गुंबद नुमा वाले मकान बनते हैं ऐसे करके, और लंबी लंबी खिड़कियां इस टाइप के होते हैं, इसको गोथिक शैली कहा जाता है। हालांकि ये मंदिर नहीं है, आप देख लीजिए। आज भी ये एक ऐसी शैली थी जो बारहवीं और तेरहवीं सदी में यूरोप में था। आज भी रोम के कई सारे पुराने मकान जो है वो इसी स्टाइल में बने हुए हैं, गोथिक स्टाइल में बने हुए हैं। देख लीजिए, बारहवीं और तेरहवीं सदी में जो है और उसी स्टाइल में यहाँ पे पादरी की हवेली बनाई गई थी। ये देख लीजिए, इसी को कहते हैं गोथिक स्टाइल। ये बारहवीं और तेरहवीं सदी में बहुत पॉपुलर हुआ करती थी यूरोप में, ठीक है। ये वाला है, इसी को कहते हैं गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, ठीक है। इस तरह के आपने पुराने वाले यूरोप के जो शहर देखे होंगे, रोम सिटी में अभी भी ऐसे कई सारे मकान आपको बिल्डिंग्स देखने को मिलेंगे इस टाइप का, इसी को कहते हैं गोथिक स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, ठीक है, क्लियर है। तो इसी शैली में बनाए गए थे। कहाँ पे? पादरी की हवेली पटना में है और पटना के बांकीपुर में चर्च का भी निर्माण किया गया था। तो वेरी गुड, जिन लोगों ने बी आंसर दिए हैं उन सभी स्टूडेंट्स के आंसर सही है। अमृतेश कुमार जी कह रहे हैं कि गोथिक आर्ट भी तो पुर्तगीज ही साथ लाए थे इंडिया में, बिल्कुल पुर्तगीज ही लाए थे उन्होंने, ठीक है, दो शैली में बने थे। Very good, very good Amritesh, Portuguese ही लाए थे। यहाँ पे मैंने ऑप्शन को वो करने के लिए पुर्तगाली शैली दे दिया, अलग से कोई पुर्तगीज स्टाइल नहीं नाम है। जैसे इंडिया में आप देखेंगे तो मंदिर निर्माण की तीन शैली आपको मिलती है, भवन और मंदिर निर्माण की। उत्तर बिहार में नागर शैली, मध्य उत्तर भारत में नागर शैली, मध्य बिहार में वेसर शैली और दक्षिण बिहार में द्रविड़ शैली, ठीक है, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली। तो इसी तरह से यहाँ पे भवन और मंदिर या अन्य जो चर्च वगैरह सब बने हैं वो गोथिक शैली का यूरोप में बारहवीं तेरहवीं में इस्तेमाल हुआ था और उसको पुर्तगीज लाए थे। पुर्तगाली शैली नाम का कोई शैली है ही नहीं, ब्रिटिश स्टाइल नाम का भी कोई स्टाइल नहीं है, सुन लीजिए, ये कंफ्यूज करने के लिए था। पूरा यूरोप में सेम स्टाइल चल रहा था एक समय में। चलिए, तो थर्टी का बी होगा, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। For what purpose was the Gol Ghar built by the Britishers in Patna? ठीक है, पटना में, यहाँ पे एक थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको ठीक कर लेंगे। पटना में अंग्रेजों द्वारा गोल घर का निर्माण किस उद्देश्य से करवाया गया था? Storage of food grain for army needs, storage of grain for the public, जनता के लिए अनाज का भंडारण, हथियारों के रख, को रखने के लिए, to keep weapons for use as fortress during war, यानी युद्ध के दौरान फोर्ट्रेस यानी किला के रूप में इस्तेमाल करने के। तो जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर क्या होगा आप लोग। हाँ, गोवा में भी है गोथिक शैली, वेरी गुड। चलिए, इसका मतलब ऋषिकेश जी गोवा घूम के आए। चलिए राहुल जी, बाकी लोग सभी लोग आंसर दीजिए जल्दी से, साक्षी, अमृतेश जी। चलिए।
जनता के अनाज के भंडारण कौन लिख रही है? राहुल कुमार जी। अंग्रेज इतने अच्छे नहीं थे कि बिहार में अकाल पड़े तो जनता के लिए अनाज, इतने अंग्रेज भारतीयों के प्रति इतने सकारात्मक नहीं थे बिहारियों के प्रति कि अनाज का एक बड़ा सा गोदाम रख दो और अगर अकाल पड़ेगा तो बिहारी लोगों को दिक्कत नहीं होगी अनाज की। इतने अच्छे नहीं थे ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स भारत में ठीक है, लुसेंट स्टडी आपका भी आंसर, प्रिया कुमारी आपका भी ए आ रहा है। चलिए, फौजियों के भंडारण के लिए, क्योंकि फौज पे ही उनकी शासन व्यवस्था टिकी हुई थी, तो संभावित जो अकाल है जो बिहार में बंगाल में कई बार पड़ते रहते थे, तो उसको लेकर के अनाजों के भंडारण के लिए ही ये लाया गया था। ठीक है, बहुत अच्छा आप लोग आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड सभी स्टूडेंट्स। मुझे लगता है आप लोगों की बहुत ही बेहतर तैयारी है, ए सही है, वेरी गुड वेरी गुड। ठीक है, सभी लोगों के आंसर सही है, बी नहीं होगा, ठीक है, ए होगा। जनता के लिए नहीं था ये अनाज का भंडार, ये फौजियों के लिए अनाज का भंडार था। ठीक है, पटना में जो बनाया गया था गोलघर, आज भी ये गोलघर बिल्डिंग है। तो वेरी गुड, आप लोगों का ए आंसर होगा, ये सही, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। ठीक है, अब जाकर के पाल काल में नालंदा में धीमन और बिठपाल दो लोग हुआ करते थे। आप लोग को बताना है कि पाल काल में नालंदा में धीमन और बिठपाल नाम के, बिठपाल नाम के दो जो है वो हुआ करते थे। क्या कहते हैं उसको, आ, पिता पुत्र हुआ करते थे, धीमन और बिठपाल। ये कौन थे जल्दी से बताइए, किस रूप में प्रसिद्ध थे, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, प्रश्न संख्या बत्तीस का उत्तर बताइए। बत्तीस का कुछ लोग सी बता रहे हैं, कुछ लोग ए। पाल वंश के दौरान ये दोनों जो समकालीन थे, ये थे, इनके समकालीन थे, एक थे धर्मपाल और उसके बाद देवपाल के समकालीन थे। और ये दोनों क्या बनाते थे, ये दोनों बनाते थे विभिन्न प्रकार की मूर्तियां, खास करके बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई बहुत सारी मूर्तियां इन लोगों ने बनाई थी। तो धीमन और बिठपाल किसके लिए फेमस थे, ये मूर्तिकार हुआ करते थे। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सी, चित्रकार नहीं थे ये। कौन लिख रहे हैं चित्रकार, ठीक है, साक्षी मूर्तिकार थे ये। Very good very good very good. जो जो जिन लोगों ने सही आंसर दिया है तो क्या होगा, मूर्तिकार थे धीमन और बिठपाल, धर्मपाल और देवपाल के समकालीन थे ये, और ये मूर्ति बनाते थे। कहाँ पे थे ये पता है आपको, ये नालंदा के फेमस थे। ये कहाँ के फेमस थे, ये नालंदा के फेमस मूर्तिकार थे। इतना भी इंफॉर्मेशन याद कर लीजिए। चलिए साक्षी, चलिए अब तो सही हो गया आप लोग का, नालंदा के थे धर्मपाल और नालंदा के ये दोनों मूर्तिकार थे। तो चलिए आप लोग का ये भी आंसर सही हो गया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ले लेते हैं थर्टी थ्री।
कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में सुरक्षित चित्रित पांडुलिपि अष्टसाहस्रिक प्रज्ञा प्रज्ञा परमित पंचरक्षक का संबंध, पंचरक्ष का संबंध बिहार के किस काल से है? जल्दी से बताइए। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय जो ब्रिटेन में है वहां पे पांडुलिपि यानी कि कुछ चित्र बनाए गए हैं और मेनू स्क्रिप्ट का मतलब होता है जो ओरिजिनल चित्र किसी लेखक के द्वारा एक किताब के रूप में रखी गई है वो रखा गया है कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में, उसका नाम है अष्टसहस्रिक प्रज्ञा प्रज्ञा परमित और उसके बाद पंचरक्षक। ये कौन से काल के हैं? मौर्य काल, नंद काल, गुप्त काल और पाल काल। जल्दी से बताइए। चलिए जल्दी से बताइए आप लोग। पाल काल के हैं। Very good very good very good, ठीक है, पाल काल के। मौर्य काल चित्रकला के लिए नहीं जाना जाता, ये गुफा के अंदर ही जो आर्ट हुआ है उसके लिए जाना जाता है। नंद काल की बात करें तो नंद काल में कोई चित्रकला मिलता नहीं है बिहार में। बिहार में चित्रकला या तो पाषाण काल में मिलती है या पाल काल के दौरान की मिलती है, ठीक है। और भी पांडुलिपि की, की बात हो रही है यहाँ पे, मैन्यूस्क्रिप्ट की बात हो रही है, तो पाल काल की ही विशेषता है। चलिए वेरी गुड, जिन स्टूडेंट्स ने देखते हैं तैंतीस का डी कौन कौन से स्टूडेंट ने सही आंसर दिया है। थ्री सी कौन दे रहे हैं यहाँ पे? राहुल कुमार जी, अमृतेश जी पाल होगा, वेरी गुड, सही है। चलिए very good very good very good. तो कोई भी इंक्वायरी से संबंधित अगर बात करें तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है। ऐसे स्टूडेंट जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं, आप लोगों को मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं कि हम लोगों का जो ये जो आ, हम लोगों का जो ये चल रहा है ये कारवा, ये कारवा सिर्फ पीटी तक के लिए नहीं है, ये इंटरव्यू तक के लिए है, फाइनल सिलेक्शन तक के लिए है। हम लोग का ये जो कारवा है ये पाँच जून को स्टार्ट हुई थी सिक्सटी नाइन्थ bpsc की पीटी। हम लोगों ने सारे सब्जेक्ट के लेक्चर डिलीवर करके ही अपने स्टूडेंट को नहीं छोड़ा, बल्कि उनका रिविजन और प्रैक्टिस के लिए भी उनको हम लोगों ने अपने साथ जोड़ के रखा हुआ है, ताकि जब वो तीस सितंबर को एग्जाम देने जाए तो बहुत ही कंफर्ट फील कर सके और जब वो आए तो वो साथ ही मेंस की तैयारी में लग जाए। तो हमसे जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं वो, या फिर ऐसे स्टूडेंट जो यूट्यूब के माध्यम से हम लोगों से जुड़े हुए अभी हमारे किसी प्रोग्राम में एनरोल नहीं हुए हैं, तो वो अगर चाहे तो हम लोग अगर बात करें तो सिक्सटी नाइन्थ bpsc के मेंस को लेकर के हम लोगों ने अपना पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है वो दिसंबर तक का तैयार करके रखा है। फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर यानी जब एग्जाम होने वाला है, सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर में आपका मेंस होने जा रहा है, आपको पता होगा। तो सिक्सटी नाइन्थ bpsc का जो मेंस एग्जाम है उसको लेकर के हम लोगों ने एक बेहतर रणनीति तैयार करके रखा हुआ है, ताकि जो स्टूडेंट हमारे साथ एनरोल हो वो फर्स्ट डे से ही आंसर राइटिंग के मोड में आ जाए। क्योंकि दो महीने में सिर्फ मेंस के अगर टीचर लेक्चर देके चले जाएंगे तो आपके पास आंसर राइटिंग का समय नहीं रहेगा, क्योंकि डेली आपको कम से कम चार सब्जेक्ट का लेक्चर अटेंड करना पड़ेगा। तो चारों सब्जेक्ट में अगर लेक्चर दिया जाएगा तो आप घर में जाकर के रिकॉल करके आंसर नहीं लिख सकते हैं और आपके पास समय नहीं। इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं तो क्लास में ही डेली आंसर राइटिंग कराएंगे, टॉपिक पढ़ाने के साथ ही आंसर भी लिखवाएंगे उनको। और ये जो प्रोग्राम है सिक्सटी नाइन्थ bpsc का जो मेंस का प्रोग्राम है, इसमें हम लोग दो कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं। एक जो होगा वो होगा जीएस का, यानी पेपर वन और पेपर टू का होगा, ठीक है, ये पेपर वन और पेपर टू है, आप लोग को पता होगा। और ये जो है ये हम लोग शुरू करने जा रहे हैं कब से, तो ये शुरू करने जा रहे हैं थर्ड अक्टूबर से 2023 से शुरू करने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत जो है डेली जो है थ्री लेक्चर्स होंगे अलग अलग सेक्शन के, ठीक है, थ्री लेक्चर्स होंगे, थ्री लेक्चर्स होंगे अलग अलग सेक्शन के। पेपर वन का एक सेक्शन लिया जाएगा और पेपर टू का दो सेक्शन लिया जाएगा, या जब या पेपर वन के दो सेक्शन लिए जाएंगे, एक, एक सेक्शन जो है पेपर टू का उठाया जाएगा। इस तरह से आप लोगों का दिसंबर के फर्स्ट वीक से पहले ही तैयार कराने की हमारी कोशिश होगी। जीएस के अलावा एसे की बात कर ले तो एसे यानी कि निबंध, कि इसकी अगर हम लोग बात कर ले तो ये इसको आप पेपर थ्री कह सकते हैं आप, ये भी 300 मार्क्स का है। इसकी भी डेली मंडे टू फ्राइडे यानी सप्ताह में पाँच दिन इसकी क्लास चलेगी और इसकी जो क्लास होगी ये शाम को चलेगी डेली छः बजे से साढ़े आठ नौ बजे तक। किसी टॉपिक, कोई टॉपिक बड़ा है तो नौ भी बज सकता है, कोई टॉपिक छोटा है तो साढ़े आठ में भी हो सकती है। कहने का मतलब है कि आप अच्छे लेक्चर्स को, क्वालिटी वाले लेक्चर्स को आप दस पंद्रह मिनट में के समय में नहीं बांध सकते, कई बार समय पार भी कर जाता है। लेक्चर अगर पूरा होगा, टॉपिक पूरा होगा, तब जाके शाम को छुट्टी होगी। तो ये सारे के सारे जो हमारे कोर्सेस है ये आपको बता दूं कि दोनों मोड में अवेलेबल है। आप लोग को बता दूं ये मेंस का जो हम लोग का प्रोग्राम है ये ऑफलाइन में मुखर्जी नगर कहाँ पे, तो ऑफलाइन के लिए आप कहाँ से जुड़ सकते हैं, तो आप हमसे ऑफलाइन जो है वो जुड़ सकते हैं मुखर्जी नगर में। मुखर्जी नगर में बत्रा सिनेमा के पास ही हम लोगों का क्लासरूम है, जहाँ से अभी ये क्लास चल रहा है, बत्रा सिनेमा के पास ही है। यहाँ से आप ऑफलाइन जुड़ सकते हैं, क्लासरूम ही है ये, यहीं से हम लोग लाइव है, स्टूडियो प्लस क्लासरूम है ये, डिजिटल क्लासरूम है। तो मुखर्जी नगर यहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं ऑफलाइन के लिए। अगर किसी को ऑनलाइन जुड़ना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो प्ले स्टोर से मोबीशाला ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा और उसके बाद जाकर के उसमें कोर्स की डिटेल दी गई है, उसमें से आप डायरेक्ट चाहे तो कोर्स परचेज कर सकते हैं और ऑनलाइन प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं। उसके बाद जाकर के क्या है कि इससे अगर कोई टेक्निकल समस्या आ रही है या कुछ और इंक्वायरी है, कुछ भी जानना चाह रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर दिखाई दे रहा है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आपको नंबर दिखाई दे रहा है, संजय जी एक नंबर मेंशन कीजिए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर वो मिल जाएगा आपको, और चैट बॉक्स में भी वो नंबर मैं डलवा देता हूँ, और आप उस नंबर पे कॉल या मैसेज करके आप चाहे तो हमसे जुड़ सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं अपने आप को। आपको अगर एडमिशन से पहले कोई भी डाउट है तो आप डायरेक्ट टीचर से भी कॉल कर सकते हैं, मुझसे आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। संस्थान आपको मेरा जो नंबर है वो अवेलेबल करा देगी। आप चाहे तो डायरेक्ट आप संस्था पे कॉल करके मुझसे आप बात करके अपने डाउट्स को क्लियर करके उसके बाद आप इनरोल हो सकते हैं मेंस के इस राइटिंग प्रोग्राम से। अब यहाँ पे बात कर लूँ तो ये तो मोड ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि लैंग्वेज या मीडियम कौन सा होगा आपको। तो यहाँ पे बता दूं कि जो हम लोगों का जो मीडियम है वो बाइलिंगुअल है। Bilingual that is two language, और कौन कौन सी, तो वो हम लोग इंग्लिश में भी, यानी कि एक लाइन इंग्लिश वालों को लिखवाते हैं और उसी लाइन को जो है वो हम लोग हिंदी वालों को भी लिखवाते हैं। तो इंग्लिश हिंदी दोनों यानी बाइलिंगुअल हम लोगों की क्लासेस चलेगी, किसी को दिक्कत नहीं होगी, ना तो समझने में और ना ही आ, लिखने में दिक्कत होगी। और पूरा आंसर राइटिंग का प्रोग्राम किया जाएगा, आंसर राइटिंग का प्रोग्राम चलाया जाएगा। तो आप लोग जरूर जुड़े हम लोगों के साथ। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आप लोगों के सामने ये है, क्वेश्चन नंबर 34 आप लोगों के सामने है कि पटना कलम के चित्र किस शैली पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 34 पे आ जाइए, चलिए आप लोग, ठीक है। मोबीशाला ऐप स्टोर पर नहीं है, अगर किसी को मोबीशाला ऐप चाहिए तो वो कॉल कर लीजिए, उनका लिंक मिल जाएगा। ऐप पर स्टोर पर है, कई बार नहीं मिलता है, इतने सारे आजकल प्ले स्टोर में इतने सारे ऐप है कि आसानी से नहीं मिलते रहता है। तो आपको किसी को लिंक चाहिए तो आप यहाँ से मैसेज कर देंगे या कॉल कर देंगे। नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसमें आप कॉल या मैसेज कर दीजिए, आपको लिंक शेयर कर दिया जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, आसानी से नहीं मिलते रहता है। बहुत सारे एप्लीकेशन मोबाइल पर भरे हैं, ये इस पे है प्ले स्टोर पे। चलिए आगे तो लिखिए, यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपके सामने है कि Patna Kalam paintings are based on which style. Patna कलम के चित्र किस शैली पर आधारित है? मुगल शैली, राजपूत शैली, ब्रिटिश शैली और स्थानीय शैली। चलिए पटना कलम मेंस का ये पूरा का पूरा एक टॉपिक बनता है पटना कलम, आप लोगों को पता होगा। आप लोगों को धन्यवाद, आप लोग बहुत अच्छा से सारे आंसर दे रहे हैं और सभी लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, जुड़े हुए हैं। चलिए वेरी गुड। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 38 का मैक्सिमम स्टूडेंट्स का, कुछ का तो राहुल कुमार जी का डी आ रहा है, अमृतेश जी का भी डी यानी लोकल स्टाइल, साक्षी कह रही है कि मुगल शैली है और बाकी लोग कह रहे हैं मुगल शैली, ब्रिटिश शैली, राजपूत शैली, स्थानीय शैली। अब देख लीजिए शैली पर आधारित है, इसका मतलब है कि ये क्वेश्चन जो है आप लोगों का, ठीक है, इसका मतलब यह है कि आप लोग इस क्वेश्चन को समझे ही नहीं। इसमें एक्चुअली मिस्टेक क्या हुई है, Patna Kalam painting are are not, एक वर्ड इसमें छूट गया है। ये आप लोग को मैंने क्लास में पढ़ाया हुआ है ताकि आप लोग इसको पकड़ सके इस गलती को। नॉट यहाँ पे वर्ड जुड़ेगा, किस शैली पर आधारित नहीं है, क्योंकि इसमें से तीन शैली का यूज किया गया। जो पटना शैली के ठीक है, पटना शैली के जो पटना कलम के जो कलाकार है, यानी कि पटना कलम चित्रकारी है, क्या है, स्कूल ऑफ पेंटिंग है, उस स्कूल ऑफ पेंटिंग के जो कलाकार है वो पहले मुगल के दरबार में रहते थे। ठीक है, क्लियर है, मुगल के दरबार में रहते थे। तो मुगल के दरबार में आपको पता होगा कि औरंगजेब की का आर्ट में तो इंटरेस्ट था, लेकिन औरंगजेब जब शासक बना था तो वो कट्टरपंथियों की सहायता से बना था। तो औरंगजेब ने अपने दरबार में जितने दरबारी को रखे थे, नाचने गाने चित्र बनाने वाले, सबको बोला कि भागो यहाँ से, मेरा नाच गाना में कोई इंटरेस्ट नहीं है, फालतू का टाइम बर्बाद होता है, ठीक है, उससे अच्छा है कि मुझे शासन करना है बेहतर ढंग से। तो उसने जितने कलाकार थे, नाचने वाले, गाने वाले, ठीक है, उसके बाद जाकर के चित्र बनाने वाले, ठीक है, पेंटिंग वगैरह सब बनाने वाले, सबको भगा दिया उन्होंने दरबार से, जाओ तुम लोग फालतू के बैठ करके टाइम पास करते हो मेरा और मुझे काम करना है। तो उनको जब भगा दिया तो वो लोग उसी में से कुछ ग्रुप जो है वो जाकर के कहाँ पे बस गए, वो लोग जाकर के पटना में बस गए। अब देखिए पटना में बस गए तो अगर आप किसी पुरानी कंपनी में काम करते हैं और बहुत अच्छी आपकी जॉब होती है वहां पे, तो आप उसको लाइफ टाइम नहीं भूल पाते। तो ये मुगल के दरबार में रहे थे, पटना कलम के कलाकार जो थे वो मुगल के दरबार में रहे थे। तो उसी के जब उनको दरबार दरबार से निकाल दिया गया औरंगजेब, और उसके बाद तो जो उनके औरंगजेब के मृत्यु के बाद भी बहुत सारे कलाकार जो रह गए थे वहां पे, अब मुगलों की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, मुगल खुद की स्थिति खराब हो गई, तो कहां से दे पाएंगे, रेवेन्यू आ नहीं रहा था। तो ये कलाकार दरबार छोड़ करके धीरे धीरे निकल गए। तो उसी ग्रुप में से कुछ लोग कलाकार आकर के बसे थे पटना में। तो एक तो इंपैक्ट पटना शैली का होगा ही इस पे, ये मेंस में लिखना है आप लोग को। दूसरा क्या है कि चूंकि इन लोगों ने पटना जब ये आए तो लोकल लोगों का भी तो इन पे इंपैक्ट पड़ेगा, लोकल लोगों का भी इंपैक्ट पड़ेगा। तो आप देखेंगे कुछ उसमें जो चित्र है वो स्थानीय लोगों को दिखाया गया है, ताड़ी जैसे एक आदमी पेड़ से ताड़ी निकाल रहा है, ये क्या है, स्थानीय शैली है। उसके बाद मुगलों का भी कुछ चीजें दिखती है। उसके अलावा उस समय भारत में अंग्रेजों का भी आना शुरू हो गया था, तो इन तीनों का प्रभाव दिखता है। तो इसका आंसर होगा बी और ये होगा नहीं। ये टर्म जो है ये यहाँ पे उड़ गया है, ये कॉपी ये पेस्ट करने के दौरान ये क्वेश्चन मैंने बनाया था, इसमें ये वर्ड नहीं जो है वो गलती से डिलीट हो गई है। तो ये चौंतीस का जो आंसर होगा वो बी होगा। और आप लोग इसको समझ जाइए कॉन्सेप्ट को कि मुगल शैली क्यों, क्योंकि ये पहले मुगलों के दरबार में रहते थे। स्थानीय शैली क्यों, क्योंकि लोकल लोगों जब पटना में बस गए तो वहां के लोकल लोगों को भी देखा, जैसे ताड़ी बेचने वाली को वो दिखा रहा है, ताड़ी एक आदमी पेड़ से चढ़ के उतार रहा है, वो क्या है, लोकल शैली। और उसके बाद जाकर के ब्रिटिशर्स का भी प्रभाव है, जैसे कुछ वेशभूषा कुछ लोगों का दिखाया है जिसमें थोड़ा अंग्रेजी टाइप का कपड़ा पहना हुआ है, कुछ चीजें, तो वो तीनों शैली का प्रभाव था इसमें। नहीं किसका था, तो राजपूत शैली का। तो चौंतीस का आंसर क्या होगा, चौंतीस का आंसर होगा बी। आ रहा है समझ में आप लोग को? ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक था।
नहीं, औरंगज़ेब को फंड की दिक्कत नहीं थी। दिक्कत क्या था कि औरंगज़ेब जो है वो, जब आपको पता होगा कि वो जो शासक था वो बना था अपने से बड़े भाई को, जिसको ऑलरेडी शहजादा घोषित किया जा चुका था। यानी जो दारा था, दारा शिकोह जिसको कहा जाता है, दारा शिकोह एक युवा था, अच्छा था, टैलेंटेड भी था और बहुत बड़ा विद्वान था, बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा था और जनता उसको, दिल्ली की जनता खूब पसंद करती थी। तो जो राजा के सबसे योग्य बेटा है और जो राजा बनने के लिए घोषित हो चुका है, अगर आप उसको की हत्या करवा के राजा बनते हैं तो आपको कुछ ना कुछ तो बेस चाहिए, और उसी बेस को के लिए उसने क्या किया था, कट्टरपंथ को बढ़ावा दिया था। यानी उसने इस्लामिक कट्टरपंथियों के को बुला करके ये उसने साबित करने की कोशिश की कि दारा शिकोह इस्लाम के खिलाफ जा रहा है, और इसी के तहत उसको सजाए मौत दिलवाया गया था, आपको पता होगा, और उसके बाद शासक बना था। तो जब वो इस्लाम को प्रमोट करके कट्टरपंथी ढंग से अगर वो शासक बनता है, जो एलिजिबल है उसको आ, के साथ बेईमानी करके अगर वो राजा बनता है, तो उसको साबित करना पड़ेगा ना कि मैं कट्टर इस्लामिक हूँ। इसीलिए उसने क्या किया था, तो उसने से दरबार में से, क्योंकि इस्लाम में नाच गान जो है वो अलाउ नहीं होता है, इसलिए उसने ये सब किया था। ठीक है, क्लियर है। चलिए आप औरंगजेब पूरा पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। चलिए, तो मिश्रित शैली है इन तीनों का। चलिए thirty four, very good. 35 Madhubani painting का एक संग्रहालय किस देश में स्थापित किया गया है? क्वेश्चन नंबर 35 जल्दी से बताइए आप लोग। वेरी गुड, आप लोग बहुत अच्छे से आंसर दे रहे हैं, समझ भी रहे हैं चीजों को। बताइए क्वेश्चन नंबर 35 की मधुबनी पेंटिंग का एक संग्रहालय किस देश में स्थापित किया गया है? A museum of Madhubani painting has been established in which country? जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। जर्मनी, जापान, इंग्लैंड और अमेरिका। जल्दी से बताइए आप लोग। थर्टी फाइव का बी बता रहे हैं कुछ स्टूडेंट। चलिए जल्दी से बाकी लोग बताइए। ऋषिकेश जी, राहुल जी, लूसेंट स्टडी ए बता रहे हैं। ओ माय गॉड, इसका मतलब है कि लूसेंट से आपने पढ़ा है। लूसेंट में ये सब है नहीं, वन लाइनर फैक्ट सब सबसे कॉन्सेप्ट हिल जाता है, हिताची में नहीं है जी। चलिए, जापान के लोगों को मधुबनी पेंटिंग बड़ा पसंद आया, तो इन लोगों ने जापान के तोकामाची सिटी में एक क्या बनाया, तो तोकामाची सिटी में इन लोगों ने एक म्यूजियम बनाया मधुबनी पेंटिंग, और यहाँ पे इन्होंने प्लस पंद्रह हजार पेंटिंग को इन्होंने रखा है। तो ये जापान के कहाँ पे है, तोकामाची शहर का नाम है, और तोकामाची सिटी में ये म्यूजियम है, और वहाँ पे मधुबनी पेंटिंग के पंद्रह हज़ार से ज़्यादा पेंटिंग की प्रदर्शनी लगाई गई है। ठीक है, ये अस्थाई यहाँ पे एक म्यूजियम है। वेरी गुड राहुल कुमार जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर क्या है? जापान है। वेरी गुड, जिन लोगों ने बी आंसर दिए हैं आपके आंसर सही है। अब लिखिए, अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की किस चित्रकला के चित्रों में बिहुला बिशहरी की लोक कथा का चित्रण मिलता है? जल्दी से बताइए। बिहुला बिशहरी, बिशहरी जो है वो स्नेक को कहा जाता है, सांप को कहा जाता है बिहार में, आपको पता होगा। और बिहुला बिशहरी जो है, बिशहरी ये कौन है बिहुला बिशहरी पता है आपको? भगवान शिव के गर्दन में नाग के साथ ही, कई नाग के साथ नागिन भी रहती है, जिनको भगवान शिव की पुत्री माना जाता है, भगवान शिव की पुत्री है और उसी का नाम है बिशहरी। और उसकी कहानी ये है कि उसे एक बार ये मन में आ गया कि सब जो है भगवान शिव की तो पूजा करते हैं, लेकिन मेरी पूजा क्यों नहीं करते हैं। और एक ठीक है, जब आ, उनकी पूजा करने से मना कर दिया उनके रिक्वेस्ट को एक व्यापारी, तो उस व्यापारी की पुत्री और दामाद को काट लिया था बिसहरी ने, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई थी। बाला लखेंदर उनका नाम था जिसको काटा था उन्होंने। उसके बाद जो उनकी पत्नी थी आ, बाला लखेंदर की, उन्होंने क्या किया कि अपने पति की को मौत के मुंह से दोबारा वो वापस ले आए थे। ये कहानी वहां पे प्रचलित है उस क्षेत्र में, भागलपुर के क्षेत्र में। और बिसहरी की, आज भी बिसहरी की पूजा होती है मिथिलांचल में, आपको पता होगा जून के महीने में होती है, नाग पंचमी के आसपास इसकी पूजा, उनकी पूजा होती है बिशहरी की, और कथा भी बोली जाती है। तो ये बिहुला बिसहरी का जो वो कहानी है, स्टोरी है, उसको एक पेंटिंग में भी दिखाया जाता है। और उस पेंटिंग के बारे में आपको बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में कि वो कहाँ पे है, बाला लखेंदर की कहानी उसमें दी गई है। चलिए जल्दी से बताइए। B B B B Rahul Kumar, Sakshi, Karuna Desai, स्वागत है आपका। चलिए मंजूषा शैली, वेरी गुड। तो जो मंजूषा आर्ट की जो पेंटिंग होती है उसमें ये देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे आपको दिखेगा मंजूषा आर्ट की जो पेंटिंग होती है उसमें सांप को काटते हुए उस व्यापारी के पुत्री और दामाद को दिखाया जाता है। मंजूषा, ये देखिए, ये देखिए, ये बिसहरी की ही कहानी है, ठीक है, ये बिसहरी है, ठीक है। ये देखिए बेहुला भी, ये सांप का दिखाया गया हाथ में ऐसे, ठीक है। आगे चलिए, वेरी गुड, आप लोग बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं। जो नए स्टूडेंट्स हैं सबका स्वागत है, खुश रहिए। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। करुणा थर्टी सिक्स का बी, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। एक बार सेशन को भी आप लोग लाइक कर दीजिएगा जो लोग जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आपके सामने है कि in which part of Bihar are female oriented drama song Sama Chakeva.
आप लोगों ने देखा होगा कि बिहार में सामा चकेवा होता है, आपको बताना है, सुना होगा। एक प्रकार का ये डांस एंड ड्रामा है जिसमें नाच भी करते हैं और गाती भी है, लड़कियां ज्यादातर होती है, हालांकि महिलाएं भी होती है, और ये रात के समय होता है, आपको पता होगा। और ये होती है छठ पूजा के आसपास, ठीक है। छठ पूजा के बाद सर्दियां आ चुकी होती है तो सामा बनाया जाता है, सामा चकेवा, और वो सारी चीजें, मूर्ति छोटी छोटी मिट्टी की बनाई जाती है, उसको सजाया जाता है और एक टोकरी में रखी जाती है। और शाम को जो है वो महिला वगैरह सब जो है वो घर के आसपास जो खाली जगह होता है वहां पे जाकर के नृत्य और गान करती है और गाना भी गाती है। और उसके बाद जाकर के अंतिम दिन जो है वो जुते हुए खेत में उसी मिट्टी से बनाई गई जो मूर्ति होती है उसी खेत में उसको क्या किया जाता है, डाल दिया जाता है, विसर्जित कर दिया जाता है। साम चके, साम चके अभी है जोतला खेत में बैसी है। आपको बताना है कि ये बिहार के कौन से क्षेत्र में होती है, ये खेला जाता है। बिहार के आर्ट एंड कल्चर से ये क्वेश्चन मैंने बनाया है। चलिए आप लोग जवाब दीजिए जल्दी से। Question number thirty seven, thirty seven Karuna कह रही है सी होगा, राहुल जी कह रहे हैं सी होगा। अच्छा ऋषिकेश जी, इसका मतलब अमृतेश कुमार जी कह रहे हैं मिथिला। चलिए, तो मिथिला अपनी इस खूबसूरती के लिए भी जाना जाता है। अमृतेश जी वेरी गुड, आत्मबल का विश्वास very good very good very good. तो बिहार के मिथिलांचल के क्षेत्र में साम चकेवा होती है, सामा चकेवा इसको कहते हैं। ये क्या है, तो ये भाई बहन की और उसके बाद उस बहन जो रहती है उसके प्रेमी की कहानी दी गई है इसमें, ठीक है। सामा चकेवा बेसिकली ये भाई बहन का ही त्योहार है। त्योहार के अंतिम दिन जो बहन होती है वो अपने भाई को जो उस समय नया जो चूड़ा और गुड़ आया रहता है, सर्दियों का मौसम आ चुका होता है, तो नए धान का चूड़ा और नया जो गन्ने के रस का जो गुड़ होता है वो अपने भाई को देती है खाने के लिए, ठीक है। तो ये देखिए ऐसे मूर्तियां बनाई जाती है, इसी को कहते हैं सामा चकेवा, ठीक है। ये देख लीजिए। चलिए वेरी गुड, ये मैथिल परंपरा है और काफी समृद्ध परंपरा है। वेरी गुड, सी होगा सर थर्टी सेवन का, जिन स्टूडेंट्स ने आंसर सही दिए। झारखंड में भी होता है, तो झारखंड में बिहार यहीं से गया है। चलिए वेरी गुड, अमृतेश जी सही बोल रहे हैं। ये चीजें आपको आगे, बिहार में कजरी किस महीने में गाई और खेली जाने वाली नृत्य है, जल्दी से बताइए। कजरी जो है वो बिहार में कौन से महीने में गाई जाती है या खेली जाती है, जल्दी से बताइए आप लोग।
चलिए, कुछ लोग कह रहे हैं कजरी का देख लीजिए, कुछ लोग का अड़तीस का सी आ रहा है, सावन, हाँ सावन और भाद्रपद होता है, वेरी गुड। फागुन के बाद होती है? नहीं, फागुन के बाद नहीं होती है। जल्दी से बताइए अड़तीस का बी सी, इसमें सभी लोगों का कंफ्यूजन है, सावन और भाद्रपद के ही महीने में होती है ये। तो कजरी का जो आंसर होगा वो होगा सावन और भादो। भादो यहाँ पे दिया नहीं है मैंने, भाद्रपद, तो ये कजरी जो है वो भाद्रपद। फागुन के बाद राहुल कुमार जी लिख रहे हैं, फागुन के बाद साक्षी कुमारी लिख रहे हैं अड़तीस का सी, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जिन जिन स्टूडेंट ने सही आंसर दिए हैं, आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन हम लोग लेते हैं। सोनपुर पशु मेला किस वर्ष से निरंतर लगता आ रहा है? Sonpur cattle fair has been, जो कि आप लोग को पता होगा कि बिहार के इतने फेक कॉल आते हैं। चलिए यहाँ पे आपको बताना है कि सोनपुर जो पशु मेला है, जो कि आपको पता होगा कि बिहार में कौन सी नदी पे होती है ये, तो सोनपुर पशु मेला जो होती है वो बिहार में गंडक और गंगा के संगम के पास यहाँ पे लगती है। और आपको बताना है कि कौन से साल से ये लगातार लग रही है, तो इसके एक सौ तिहत्तर साल लगभग हो चुके हैं। और जल्दी से बताइए इसका आंसर सत्रह सौ पचास नहीं है जी, ठीक है, अट्ठारह सौ पचास से ये निरंतर लग रही है सोनपुर का करुणा, अट्ठारह सौ पचास होगा। ये देख लीजिए एक मिनट, सोनपुर कैटल फेयर जो है सत्रह सौ पचास नहीं होना चाहिए, इसका अठारह सौ पचास होगा। बाकी लोग आंसर दीजिए, जल्दी से बताइए। चलिए एक मिनट, तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स।
1850। चलिए नवंबर के टाइम में होता है, बिल्कुल बिल्कुल अमृतेश जी सही है। चलिए 1850, चलिए वेरी गुड। तो जिन लोगों ने सही आंसर दिया उनतालीस का डी होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 40, जानकी नवमी का मेला का आयोजन बिहार के किस जिले में किया जाता है? जानकी नवमी मेला जल्दी से बताइए, एक बार आप लोग सेशन को भी लाइक कर दीजिए और बताइए कि जानकी मेला का आयोजन बिहार के किस जिले में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 40, जानकी नवमी मेला का आयोजन बिहार के किस जिले में होता है? जल्दी से बताइए आप लोग। जानकी नवमी मेला का आयोजन बिहार के किस जिले में होता है? जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 40। आप लोग को बता दूं एक चीज और इंफॉर्मेशन मैं बता दूं कि बिहार स्पेशल के 200 प्लस क्वेश्चन का आप लोगों का, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन जो है वो मैंने खुद बनाए हैं, तो 200 क्वेश्चन जो है प्लस क्वेश्चन बिहार स्पेशल के रहेंगे। और उसके बाद जाकर के जो आपका करंट अफेयर्स है इसके भी 200 क्वेश्चन, यानी कि 2023 जनवरी से लेकर के अभी तक का जुलाई तक का, अगस्त के भी कुछ क्वेश्चन ले लेंगे हम लोग, और ये 200 प्लस क्वेश्चन का ये ये आपका चलेगा। डेली कम से कम 50-60 क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे, जो मेरा वाला बिहार ये मैराथन होगा उसमें। और उसके बाद जाकर के ज्योग्राफी, तीन सेक्शन के मैराथन मैं कराने जा रहा हूं आप लोग को, और इसमें भी 200 प्लस क्वेश्चन इंडिया और वर्ल्ड दोनों के होंगे, ठीक है। तो बिहार स्पेशल के चलेंगे, जिसमें Bihar art and culture, history, geography, polity, economy, economic survey सब मिला करके होगा 200 प्लस क्वेश्चन। ये मेरा अभी चल रहा है, इस सीरीज के अंतर्गत 200 प्लस क्वेश्चन करेंगे। करंट अफेयर्स का फिर शुरू होगा, उसमें भी मैं 200 क्वेश्चन कराऊंगा, और ज्योग्राफी का जो होगा उसमें भी मैं 200, थोड़ा question number of question daily अब मैं बढ़ाते चला जाऊंगा कल से, ठीक है। तो ये हो गया, ये मेरा प्रोग्राम है। बाकी जो है वो बायोलॉजी की क्लास आप लोगों की चल रही है, ऑलरेडी बायोलॉजी का मैराथन चल रहा है जो कि आज 6 पीएम से होना था। आज जो है वो रविभूषण सर किसी कारण से, व्यक्तिगत कारण से आज उपस्थित नहीं है, तो सर का जो आज क्लास है वो पोस्टपोन किया गया है। सर की क्लास कल के कल से 6 पीएम में कल सर अवेलेबल हो जाएंगे रविभूषण सर, तो कल बायोलॉजी की भी क्लास होगी। आज एक मैराथन है ये वाला बिहार स्पेशल का, तो जल्दी से आप लोग एक बार आंसर दीजिए। ये तीनों सेशन मैं कराने जा रहा हूं आप लोग को, तो आंसर दीजिए कि जानकी नवमी का मेला का आयोजन बिहार के किस जिले में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 40, सीतामढ़ी कह रहे हैं कुछ लोग, ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं बी बी यानी सीतामढ़ी। सभी लोगों का एक ही आंसर है, तो इसका मतलब है कि ज्यादातर अगर लोगों का मेजोरिटी है तो सही है। सीतामढ़ी में जानकी नवमी मेला का इसलिए आयोजन किया जाता है कि सीता माता का जो जन्म स्थान है यानी उत्पत्ति स्थान जो है वो सीतामढ़ी ही है। सीतामढ़ी में हल जोतने के दौरान, खेत के हल जोतने के दौरान जो है राजा जनक को। आप बोलेंगे कि राजा कैसे हल जोतते थे, तो सिरोध्वज जनक जो कि सीता माता के पिता थे, जिनको वहां पे राजा जनक कहा जाता था। जनक जो है वो सभी राजाओं की पदवी हुआ करती थी। सिरोध्वज जनक जो थे, जनक थे, उनके पिता का नाम था। और मैथिली परंपरा के अनुसार उस समय जो राजा होते थे वो विद्वान राजा होते थे, और वो पहले खेतों में पहले जो सीजन जब आता था बारिश का सीजन, तो राजा ही पहले जो है वो खेत में हल जोत करके पहली बार क्या करते थे, सीजन की शुरुआत करते थे। जो खरीफ के मौसम का सीजन होता है, राजा हल जोत करके शुरुआत करते थे। तो उसके बाद लोग किसान जो है वो खेती करना शुरू करते थे, यानी कि धार्मिक अनुष्ठान, अनुसंधान के, अनुसंधान के साथ राजा पहला हल चलाते थे। उसी दौरान जो है सीता माता उनको प्राप्त हुई थी एक मंजूषा में, एक छोटे से मिट्टी के घड़े के रूप में, घड़े के अंदर, और कहा जाता है कि एक पुत्री की प्राप्ति हुई थी और जिसको पाल पोस करके उन्होंने अपनी पुत्री के रूप में पाला था। चलिए ठीक है, तो इसी के उपलक्ष्य में सीतामढ़ी में ही सीता माता का मंदिर भी है और यहीं पे मेला लगता है जानकी नवमी का। वेरी गुड, आप लोगों ने बी आंसर दिए हैं, सही है। अब जाकर के क्वेश्चन नंबर 41 आप लोग आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 41 है कि at which place in the fair organised every year in Madhubani district for the marriage of, हम लोग आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन कर रहे हैं सारे, marriage of unmarried adult youth in the month of Jeth Ashadh, यानी जेठ और अखार के महीने में, अषाढ़ के महीने में जो हिंदू कैलेंडर के अनुसार होता है, आमतौर पर देखें तो ये होता है जून जुलाई का महीना होता है, ठीक है, आमतौर पर जून जुलाई के आसपास का महीना होता है। तो मधुबनी जिले में क्या होता है कि एक स्थान ऐसा है जहां पे युवकों को लेकर के उसके पिताजी जाते हैं और वो बैठे रहते हैं वहां पे। एक वहां पे एक आम का बगीचा है और आम के बगीचे में वो एक चटाई ले लेकर के सब लोग, तीन चार लोग उसके पेरेंट्स जो होते हैं, पिता वगैरह सब या बड़े भाई या चाचा ताऊ वगैरह सब ऐसे रह, बैठे रहते हैं और उन युवकों को पसंद करने आते हैं लड़की वाले, और उनमें से जिनसे बात बन जाती है उसको लेकर के वो वहां से चले जाते हैं और उसके बाद जाकर के उस युवक की शादी होती है। तो ये एक अनोखा परंपरा है, इसमें दहेज की कोई चर्चा नहीं होती है, बड़ी संख्या में बारात भी नहीं जाती है, दो तीन लोग जो वहां पे रहते हैं वही लड़का को लेकर के वही छोटी मोटी शॉपिंग कर लेते हैं और जाकर के शादी हो जाता है बिना दहेज वाला। ये एक अनोखा परंपरा आपको बताना है कि मधुबनी जिले के किस जगह पे ये लगती है ये। चलिए जल्दी से बताइए। सामूहिक विवाह नहीं है जी, सामूहिक विवाह नहीं है, ये व्यक्तिगत ही विवाह है। बस लड़का को यहाँ पे दूल्हे को पसंद किया जाता है, उसके बाद दूल्हे को लेकर के वो अपना घर चले जाते हैं लड़की वाले, और वहां पे शादी होती है। ये सामूहिक विवाह नहीं है, ये बस एक वो स्थान है जहां पे दूल्हे को पसंद किया जाता है और विवाह फाइनल किया जाता है, ठीक है। वहीं पे पंजीकार बैठे रहते हैं जिससे गोत्र मूल वगैरह सबका मिलान कर लिया जाता है और उनका जो विवाह के लिए जो सिद्धांत होता है, ईश्वरीय एक तरह से सिद्धांत कहते हैं उसको, उसको लिखा करके उसके बाद वो दूल्हा को लेकर के जो दो तीन लोग होते हैं वो चले जाते हैं और शादी हो जाती है। कुछ लोग इधर गांव चले जाते हैं संदेश देने के लिए कि उसका शादी आज हो रहा है, तो फिर गांव के लोग तैयारी शुरू कर देते हैं, घर के लोग अगले दिन सुबह के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें।
जैसे विवाह फाइनल होता है वैसे एक व्यक्ति लड़की के पक्ष से बहुत तेजी से अपने गांव जाता है लड़की वाले के घर की तरफ बताने के लिए कि आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए, लड़का फाइनल हो गया। एक पक्ष जो है वो लड़के के तरफ से वो चला जाता है लड़के के घर की तरफ की विवाह जो है आज हो रही है, कल परसों जो है कुछ लेकर के यहाँ पहुंचना है, और बाकी लोग जाकर के लड़की वाले के यहाँ पहुंचते हैं और विवाह होती है। चलिए बताना ये मधुबनी जिले के किस जगह पे होती है। चालीस इकतालीस का डी बता रहे हैं, सौराठ साक्षी बता रही है, करुणा बता रही है डी, राहुल जी, चलिए बाकी सभी लोग बता रहे हैं डी। अच्छा चलिए ऋषिकेश जी को तो पता ही होगा, इनके घर के ही पास है। चलिए वेरी गुड। तो सौराठ नाम का एक जगह है जहां पे ये लगती है, इसको कहते हैं सभा गाछी। सभा गाछी, गाछी क्या है? तो गाछी का मतलब है आम का बगीचा। आम का यहाँ पे क्या है? बगीचा है। और यहाँ पे बरसों से यहाँ पे ये मेला लग रहा है। पहले हालांकि पहले दूसरे जगह पे लगता था, बगल में दूसरा जगह है सभा गाछी जो है वहां पे लगती थी। बाद में ये सौराठ शिफ्ट हुई, उसके बाद ये परमानेंट हो गए। रोड के साइड में ही है मधुबनी जिला से जब आप मधुबनी रहिका के बीच आते हैं तो सौराठ पड़ता है। दो रूट है आने का, तो रहिका आएंगे जब मधुबनी से तो ये सौराठ पड़ता है। इस सौराठ को सभागाछी कहा जाता है और यहाँ पे हर साल ये मेला लगता है जहाँ पे विवाह के लिए युवक आते हैं। फिर जब उनके पूरी इंक्वायरी कर ली जाती है व्यक्तिगत तौर पर, फिर विवाह फाइनल होता है। ये बिना दहेज वाला विवाह है, ये एक अनूठा परंपरा है। तो इकतालीस का डी होगा। वेरी गुड, जिन स्टूडेंट ने सही आंसर दिए हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि बौसी नामक स्थान पर स्थित मंदार पहाड़ी, मंदार पहाड़ी आप लोगों को पता होगा कि एक ऐतिहासिक पहाड़ी है, जिस पहाड़ी के बारे में कहा जाता है कि जब देवता और असुरों ने समुद्र मंथन किया था तो इसी का इस्तेमाल किया था। किसके लिए? फेंटने के लिए समुद्र को, ताकि उसमें से अमृत और बाकी चीजें निकल पाए। तो उस पर्वत का इस्तेमाल किया गया था फेंटने के लिए, और जो रस्सी है उसकी जगह शेषनाग का यूज किया गया था, आप लोगों को पता होगा। तो वो मंदार की पहाड़ी को उसको वहीं पे रख दिया गया, और वो जो पहाड़ी है वो बिहार में कौन से जगह पे है जहां पे मकर संक्रांति के समय जो है वो एक मेला लगता है, किस जिले में स्थित है, जल्दी से बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 42, अमृतेश जी कह रहे हैं बांका बयालीस का, राहुल जी भी कह रहे हैं बी, पापहरणी आत्मबल का विश्वास आप कह रहे हैं, सागर मंथन हुआ था, वेरी गुड, ठीक है। उसमें से पहले विष निकला था, कौन पी गए थे? भोला बाबा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए, आर्ट एंड कल्चर bpsc बहुत क्वेश्चन नहीं पूछा है, लेकिन आपको एक चीज बता दूं कि bpsc जिस लेवल पे जा रहा है नेक्स्ट लेवल पे, बिहार की चीजें जिस तरह से आपने देखा होगा, देखिए आप कई स्टूडेंट ऐसे बोलेंगे कि नहीं आर्ट एंड कल्चर में तो इतना डिटेल में जाके क्वेश्चन नहीं पूछा है, bpsc का प्रीवियस पेपर देख लीजिए।
आप 66 से 7 से 66 8 से पहले के bpsc के पेपर से अब स्ट्रेटेजी नहीं बना सकते हैं पूरी तरह से। क्यों मैं बता रहा हूं, क्योंकि जिस बिहार में एक मुहावरे पे 800 अंक का ये 800 शब्दों में निबंध पूछा जा सकता है, उस बिहार में अब लोकल चीजें कितना इंपॉर्टेंट हो गई आप समझिए खुद। कभी भी आयोग आप देख रहे हैं स्टैंडर्ड बढ़ रहा है, यानी कि अब मैथिली और भोजपुरी मुहावरे पे 800 शब्द में मेंस में आंसर पूछा जा रहा है निबंध लिखने के लिए, तो स्वाभाविक रूप से बिहार का आर्ट एंड कल्चर जो है, जिसको अभी तक bpsc ने बहुत इंपॉर्टेंस नहीं दिया है, पूछा जा सकता है। इसलिए मैं अपने बिहार स्पेशल की जो क्लासेस यहाँ पीटी होती है उसमें मैं पूरी डिटेल में आर्ट एंड कल्चर पढ़ाता हूँ, ठीक है। भले स्टूडेंट बोलते हैं कि नहीं इससे तो कभी कभार क्वेश्चन आता है, लेकिन पूरी डिटेल में पढ़ा देता हूँ। जिस दिन bpsc अपने पैटर्न को चेंज करेगा, स्टैंडर्ड करेगा, उस दिन जो लोग आर्ट एंड कल्चर करके नहीं गए होंगे फंसेंगे जरूर, ठीक है। चलिए, तो इसी चीज को ध्यान में रखा है मैंने। मैं तो पूरी डिटेल में पूरी बिहार स्पेशल यहाँ पे पीटी वाले बैच में करा देता हूँ। तो अगर कोई सत्तरवीं बैच के स्टूडेंट होंगे जो सत्तरवीं पढ़ना चाहते हैं, तो सत्तरवीं का भी फाउंडेशन हम लोगों का स्टार्ट हो जाएगा अक्टूबर में, तो आप लोग जरूर जुड़ सकते हैं सत्तरवीं के पीटी और मेंस के फाउंडेशन बैच से, ठीक है। दिए गए नंबर पर भी आप कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, या फिर प्ले स्टोर से डायरेक्ट मोबीशाला ऐप डाउनलोड कर सकते हैं आप, ठीक है। कॉल भी और मैसेज कर लीजिएगा ताकि बाकी चीजें भी आपको बहुत अच्छे से समझाया जा सके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नीचे नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसका आंसर बाका होगा, वेरी गुड। जिन जिन स्टूडेंट ने बयालीसवां का क्वेश्चन नंबर 42 का बी आंसर दिया है, ये सही है। नहीं ऐसे नहीं बोलते हैं, आईएएस ऑफिसर है, विद्वान व्यक्ति है। ये जो ढूंढ रहे हैं ना, ये ढूंढ रहे हैं कि नहीं आईएएस तो कम से कम आईएएस से बहुत वो नहीं होना चाहिए। आपने देखा होगा कि 60 बिफोर 67 bpsc और आईएएस के बीच में बहुत गैप था। जो आईएएस के आ, में 300-400 वहां स्थान आते थे वो bpsc के टॉपर होते थे। अब स्थिति यह है कि बीपी आयोग के जो अध्यक्ष चेयरमैन साहब है वो खुद आईएएस है, वो कोशिश कर रहे हैं कि bpsc का जो एसडीएम है वो डीएम से बहुत अंतर ना हो। मतलब ऐसा ना हो कि डीएम साहब 21वीं सदी में जी रहे हैं और 18वीं सदी में जी रहे हैं एसडीएम साहब, ऐसा ना हो, उनके गैप को कम करने की कोशिश की गई। अभी भी bpsc आईएएस से आसान है, ठीक है, लेकिन उन्होंने एक स्टैंडर्ड बढ़ाया, आईएएस के नजदीक लाने की कोशिश की है। ये अच्छी पहल है, सकारात्मक पहल है। मेहनत आप लोग का बढ़ गया, मैं मानता हूं आप लोग नाराज हैं इस चीज से, आयोग से, लेकिन एक स्टैंडर्ड तो चाहिए ना। पहले वाले जो होते थे कुछ क्वेश्चन रट करके जाते थे और एसडीएम बन जाते थे, तो अब जो बनेंगे वो क्या बनेंगे, क्रिएटिव लोग बनेंगे। चलिए, निबंध लिखना आता होगा जिनको, अच्छा आंसर लिखना आता होगा। चलिए, तो ये बांका होगा, वेरी गुड, बयालीस का बी सही है। अब जाकर के क्वेश्चन नंबर जो है, ठीक है, यहाँ पे मिस्टेक ये हुआ है पेस्ट के समय thirty first, thirty second, thirty third, ठीक है। अब बताना है आपको कि बिहार के राज्यपाल, वर्तमान राज्यपाल, देख लीजिए थोड़ा थोड़ा मिस्टेक है, वर्तमान राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर का स्वतंत्रता के बाद राज्यपाल के रूप में क्रम है। The current governor of Bihar Rajendra Vishwanath Arlekar has been appointed as the governor after independence. ये गलत ट्रांसलेट हो गया है यहाँ पे, जो इनका क्रम है पूछ रहा है, ठीक है।
क्रम है, सीक्वेंस इनका जो होगा वो कौन सा होगा ये बताना है आपको। तो इनका जो सीक्वेंस होगा ये बताना है कि कौन सा क्रम है, तीसवां, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां। तो क्रम आजादी के बाद राज्यपाल में राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर का कौन सा क्रम है ये बताना है आप लोग को। क्वेश्चन नंबर 43 जल्दी से बताइए। करुणा बी बता रही है। 43, 41, लोग 41 बोल रहे हैं। आजादी के बाद क्वेश्चन देख लीजिए। अच्छा, मतलब इतना नाराज है आयोग से कि आयोग के अध्यक्ष को बोल रहे हैं गलती से आईएएस बन गए। बात ये नहीं है कि गलती से आईएएस बने हैं, बात ये है कि वो चाह रहे हैं कि बिहार में ऐसे अधिकारी आए जो बिहार को एक विकसित राज्य बना सके। ठीक है, अभी तक के bpsc से निकले हुए अधिकारी बिहार को अभी तक 28 में से ऊपर नहीं उठा पाए हैं, 28 में से 28 में पे अटके हुए। आप जैसे अधिकारी बनेंगे, आप लोग जो मेहनत करके जाएंगे, इस बैच से जो अधिकारी जाएंगे, जो अच्छे क्वालिटी वाले लोग जाएंगे, वो बिहार को ऊपर ले जा सकते हैं। पुराने वाले अधिकारी सबको देखते हैं ना, रट रट करके चार क्वेश्चन में से उनको पता होता था कौन सा आ जाएगा। ऐसे अधिकारी इतने रटने वाले की जरूरत नहीं है, क्रिएटिव लोगों की जरूरत है। और निबंध क्या है? क्रिएटिविटी है। निबंध क्या है? एक आर्ट है, राइटिंग स्किल है, राइटिंग आर्ट, जो कि एक रातों रात डेवलप नहीं हो सकती है। जिन लोगों के अंदर स्किल होता है, स्किलफुल लोग होते हैं, वो लोग लंबे विजन को लेकर के चलते हैं, और जो लोग रटने वाले लोग होते हैं वो लंबा विजन को लेकर के। तो bpsc ने पैटर्न को जो चेंज किया है वो पैटर्न बहुत लोगों के लिए तो समस्या है, मैं मानता हूँ, कई कोचिंग वालों के लिए भी समस्या हो गई, लेकिन हम लोग उसका स्वागत कर रहे हैं क्योंकि हमें लगता है कि अब जो बिहार के अधिकारी जाएंगे वो अच्छे अधिकारी बन के जाएंगे। हम लोग तो पढ़ाने को तैयार है, नए पैटर्न की चुनौती को स्वीकार किए हैं। मैं तो क्लास में निबंध भी लिखवा रहा हूँ रेगुलर, रेगुलर मैथिली वाले मुहावरे से, भोजपुरी वाले मुहावरे से, बिहार से जुड़े हुए टॉपिक पे लगातार मैं निबंध लिखवा रहा हूँ क्लास में, डिटेल में पूरा लिखवा रहा हूँ। ठीक है, आप लोग जुड़िए क्लास से, देखिए कैसे निबंध आप लोग लिखने लगेंगे, कैसे राइटिंग आप लोग का धीरे धीरे करके डेवलप होने लगे। चलिए आगे, तो थर्टी फर्स्ट कुछ लोग बोल रहे हैं, आपको यहाँ पे बता दूं कि इनका जो क्रम है वो तीसवां क्रम है, बिहार के ये तीसवें राज्यपाल हैं। ठीक है, इनका जो क्रम होगा, कई लोग कह रहे हैं फोर्टी थर्ड, फोर्टी, थर्टी, ये तीसवें राज्यपाल होंगे आफ्टर इंडिपेंडेंस। देख लीजिए एक बार, हाँ तीसवें है, देख लीजिए, सीधे सीधे दिख ही रहे हैं यहाँ पे, गूगल करिए तो राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ये तीसवें गवर्नर है बिहार के। चलिए आजादी के बाद आगे, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, question number 44, the shortest serving chief minister in Bihar is, Bihar में सबसे कम कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री है। जल्दी से बताइए क्वेश्चन, ये सुपरलेटिव टाइप के क्वेश्चंस को भी मैंने शुरुआत में लिया है, बाद में प्योर हिस्ट्री ज्योग्राफी बिहार का होगा अलग होगा, ये कुछ मिसलेनियस टाइप के शुरुआत में है, इंट्रोडक्शन वाला हो गया, फर्स्ट इन बिहार हो गया, ये सब सारी चीजें। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 44 का आंसर बताइए जल्दी से आप लोग।
क्वेश्चन नंबर 44 का आंसर बताइए, बिहार में सबसे कम कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का रहा है? जल्दी से बताइए आप लोग। एक जल्दी से बताइए आप लोग, बिहार में सबसे कम कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का रहा है? सतीश प्रसाद 1973 में बने थे और ये सिर्फ पांच दिन के ही मुख्यमंत्री रहे थे। सतीश प्रसाद फाइव डेज रहे थे मुख्यमंत्री। तो 1973 में ये बिहार के मुख्यमंत्री बने थे। जनवरी फरवरी का महीना था और ठीक है, जनवरी के लास्ट में बने थे और फरवरी के शुरुआत में जो है पद त्याग दिए। तो बिहार में सबसे कम कार्यकाल रहे थे चौवालीसवीं bpsc में। इनकी हाल ही में मृत्यु हुई, आज से दो साल पहले ही इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। तो पांच दिन के लिए, पांचवा दिन रहा था, पांच डे कंसीडर किया जाता है कोरोना, ठीक है। राहुल जी वेरी गुड, अमृतेश जी पांच दिन होगा, ठीक है। तो चलिए वेरी गुड, बी होगा आंसर, चौवालीस का बी। जिन स्टूडेंट्स ने आंसर दिए हैं आप लोगों के आंसर सही है, वेरी गुड। आगे अब यहाँ पे एक चीज देख लीजिए कि यहाँ पे कि बिहार मंत्रिमंडल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। जैसे तेजस्वी यादव की बात करें तो आपको बताना है कि बिहार के मंत्रिमंडल के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तेजस्वी यादव स्वास्थ्य मंत्री, पथ निर्माण, नगर विकास और आवास और ग्रामीण कार्य। बी में देख लीजिए कौन सा है, विजय कुमार चौधरी वित्त, वाणिज्य कर और संसदीय कार्य। मुरारी प्रसाद गौतम, यहाँ पे सी देख लीजिए चंद्रशेखर एजुकेशन मिनिस्टर और मुरारी प्रसाद गौतम कृषि मंत्री। इनमें से कौन सा गलत लगा हुआ है ये आप लोग को बताना है क्वेश्चन नंबर 45 का। चलिए जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए आप लोग। ये मंत्रिमंडल से मैंने लिया है क्वेश्चन ताकि आप लोगों का थोड़ा सा प्रैक्टिस हो जाए, मंत्रिमंडल को याद करेंगे। तो तेजस्वी यादव तो इतने पॉपुलर है कि उनका तो याद ही हो गया। पर्यटन पे भी काम कर रहे हैं, बहुत सारी चीजों पे वो काम कर रहे हैं, पथ निर्माण पे, ठीक है, एक्टिव है, युवा नेता है बिहार में, बहुत लोग पसंद भी करते हैं उनको। चलिए आगे, उसके बाद विजय कुमार चौधरी, इनका तो नाम बार बार आता ही है, जब आप इकोनॉमिक सर्वे और बजट पढ़ते हैं तो इनका नाम आता ही है। चंद्रशेखर जी कुछ उटपटांग बयान देकर के ये भी चर्चा में रहते हैं, रामचरितमानस को लेकर के इन्होंने बयान दिया था तो बेवजह चर्चा में रहते हैं, चलिए इनका छोड़िए। उसके बाद जाकर के मुरारी प्रसाद गौतम जो है वो कृषि मंत्री नहीं है, बल्कि बिहार के जो कृषि मंत्री है उनका नाम है सरबजीत।
कुमार सरबजीत करके नाम है, बिहार के कृषि मंत्री का नाम है कुमार सरबजीत। चलिए ठीक है, तो कुमार सरबजीत जो है वो बिहार के कृषि मंत्री है। मंत्रिमंडल की लिस्ट मैंने लिखवा दी है स्टूडेंट सबको बिहार स्पेशल वाले बैच में, आप लोग देख लीजिएगा अपने नोट्स को, कभी भी bpsc पूछ सकता है यहाँ से क्वेश्चन। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 46 है कि निम्नलिखित में से कौन बिहार की व्यवस्थापिका का भाग नहीं है। Which of the following is not a part of legislature of Bihar. यहाँ पे ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन को और ध्यान से आंसर लगाना है, जल्दबाजी नहीं करना है। बिहार के लेजिस्लेचर का पार्ट कौन सा नहीं है, एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर दोनों में फर्क होता है। यहाँ पे बता दूं, यहाँ पूछा जा रहा है व्यवस्थापिका, नो कार्यपालिका नहीं। ध्यान से देखिए क्वेश्चन को और छियालीस का आंसर दीजिए आप लोग जल्दी से। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर दीजिए आप लोग जल्दी से, जल्दी से आंसर दीजिए। मंत्रियों के साथ मिलके ही सरकार के साथ आप लोग को काम करना है एज ए ऑफिसर। तो जिस टाइप के मंत्री आ जाए, जिस टाइप के लोग आ जाए, आप लोग को काम करना है। आप लोग सेशन को लाइक कर दीजिए, जो जो लोग अभी देख रहे हैं आप लोग, क्योंकि देख रहा हूं मैं जितने लोग लाइव है उस हिसाब से सेशन को अभी सभी लोगों ने लाइक नहीं किया है। ठीक है, तो सेशन को एक बार आप लोग लाइक कर दीजिए। चलिए, कार्यपालिका का भाग नहीं है। चलिए छियालीस के डी कुछ लोग बता रहे हैं, साक्षी कुमारी डी बता रही है, अमृतेश जी सी बता रहे हैं। कार्यपालिका नहीं है यहाँ पे, व्यवस्थापिका का भाग नहीं है पूछा जा रहा है, व्यवस्थापिका का भाग नहीं है। चलिए जल्दी से बताइए। महाधिवक्ता, वेरी गुड। महाधिवक्ता किसका भाग है? एग्जीक्यूटिव का, यानी कार्यपालिका के अंदर आती है। ठीक है, ये तीनों मिलकर के व्यवस्थापिका बनती है। राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद मिलकर के बिहार में क्या बनती है? व्यवस्थापिका बनती है। कार्यपालिका अगर की बात करें तो बिहार के कार्यपालिका की अगर बात करें तो उसमें कार्यपालिका में महाधिवक्ता आते हैं, सरकार आती है और बाकी चीज़ें उसमें आ जाती है। लेकिन उसमें विधायिका की अगर मैं बात करूं तो मंत्रिपरिषद आ जाते हैं, मुख्यमंत्री आ जाते हैं, कार्यपालिका में महाधिवक्ता आते हैं। लेकिन अगर बात करें राज्यपाल भी आते हैं, लेकिन यहाँ पे विधायिका की बात करें तो उसमें महाधिवक्ता नहीं आते। महाधिवक्ता सरकार का प्रतिनिधि है, ना कि किसका, काउंसिल या असेंबली का। ठीक है, किसका है वो? वो है एग्जीक्यूटिव का पार्ट है, वो इसके मेंबर नहीं होते हैं, इसीलिए इसके पार्ट नहीं होंगे। ठीक है, ये तो खैर सेशन की अध्यक्षता करते हैं इसीलिए ये आ जाएंगे इसमें, लेकिन कार्यपालिका के पार्ट होते हैं महाधिवक्ता। महाधिवक्ता सरकार के भाग होते हैं, वो इस सदन के सदस्य नहीं होते, इसलिए वो नहीं आएंगे इसमें। तो 46 का जो होगा वो डी होगा आंसर। वेरी गुड, जिन स्टूडेंट ने सही आंसर दिए हैं, करुणा, अमृतेश जी, सभी लोगों ने।
कंप्लीट करंट नहीं कराया, पूरा करंट हो, हो चुका है कंप्लीट। आपको अगर नोट्स चाहिए किसी भी स्टूडेंट्स को जो अभी यूट्यूब से जुड़े हुए हैं इस सेशन के साथ, तो आप मुझे मैसेज कर लीजिए इस नंबर पर eight seven five zero nine five zero two three eight. आप लोगों को जो एक दो हज़ार तेईस का करंट अफेयर्स है, यानी जनवरी से लेकर के जो आपका जुलाई तक का करंट अफेयर्स है 2023 का, इसका पीडीएफ फाइनल हो चुका है, बन चुका है। आप लोग को अगर किसी को चाहिए, जो स्टूडेंट अभी हमारे किसी ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, तो आप मुझे मैसेज कर लीजिए, मैं आप लोगों को ये पीडीएफ भेज दूंगा, ठीक है। आप लोग रिवीजन कर लीजिएगा जितना हम लोगों से सहयोग हो सके। तो ये मेरा नंबर है व्यक्तिगत, इस पर आप व्हाट्सएप कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बात करिए बिहार विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष है, जल्दी से बताइए। हाँ, पी के शाही है महाधिवक्ता, वेरी गुड। राहुल कुमार जी, अमृतेश जी, ये बता रहे हैं सभी लोग। अवध बिहारी चौधरी, चलिए समीर कुमार महासेठ जो है ये मंत्रिमंडल में है, ये उद्योग मंत्री है, ये गलती से ये नहीं हुआ, क्या कहते हैं, डिलीट नहीं हुआ यहाँ पे हिंदी वाला। चलिए विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री है, ये सब सब लोग मंत्री है। अवध बिहारी चौधरी जो है वो क्या है, तो अवध बिहारी चौधरी जो है वो विधानसभा के अध्यक्ष है। लालू जी के बहुत प्रिय है ये, ठीक है, लालू जी के बहुत प्रिय है अवध बिहारी चौधरी, ये विधानसभा के क्या है अभी वर्तमान अध्यक्ष है। 47 का ए होगा आंसर, वेरी गुड जिन स्टूडेंट्स ने सही आंसर दिया है। चलिए अब यहाँ पे बताइए, in Bihar legislative assembly according to the party there is no proper coordination in terms of seats, यानी संबंध में सही सुमेलित नहीं है बताना है। आरजेडी के क्या 79 सीट है अभी विधानसभा में, बीजेपी के वर्तमान की 78 है, जेडीयू का क्या 43 है और कांग्रेस का 19 है। जल्दी से बताइए कि अभी पार्टी वाइज बिहार विधानसभा का स्ट्रक्चर क्या है, 48 का जल्दी से बताइए। बिहार विधानसभा का जल्दी से बताइए। कुल 243 सीट है, उसमें से चार बड़ी पार्टियों का सीट मैंने यहाँ पे दिया हुआ है इस क्वेश्चन में। आप लोगों को बताना है कि पार्टी वाइज किसकी कितनी सीटें हैं। चलिए जल्दी से बताइए किसका आपको गलत लग रहा है इसमें से, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 48, 48 का सी कह रहे हैं कुछ लोग, जदयू जदयू जदयू, अमृतेश जी, राहुल जी, सुमित जी ए कह रहे हैं। हाँ, विजय सिन्हा विपक्ष के नेता है, वेरी गुड। चलिए जेडीयू 45 है। चलिए ये सब bpsc पूछ रहा है आपको अगर प्रीवियस ईयर, तो जेडीयू के 45 सीटें हैं तो आंसर क्या होगा, जेडीयू होगा। 79 सीटें हैं आरजेडी के पास, बीजेपी के पास 78 है, कांग्रेस के पास 19 है ही, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। भाजपा में कुछ बढ़ा है, जेडीयू में कुछ बढ़े हैं सीट, बाद में उपचुनाव और कुछ पार्टियों में अदला बदली की वजह से हुआ था। जेडीयू में 45 सीट है, 43 नहीं बल्कि 45 है। तो इसका आंसर 48 का क्या होगा, सी होगा। जिन जिन स्टूडेंट ने सही आंसर दिए हैं, बी एंड सी कैसे होगा, भाजपा अठहत्तर ही है, आप अभी चेक कर लीजिए, गूगल कर लीजिए, विकीपीडिया में अठहत्तर है भाजपा, वर्तमान की बात कर रहा हूं मैं। तो अड़तालीस का क्या होगा? अड़तालीस का सी होगा। आगे बढ़ते हैं, उनचास, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? When was Patna high court establish? जल्दी से बताइए पटना हाईकोर्ट के स्थापना का तिथि कौन सा है? क्वेश्चन नंबर उनचास। इस सेशन के बाद एक बार विकीपीडिया चेक कर लीजिएगा, विकीपीडिया अपडेट होते रहता है, आप पार्टी वाइज सीट को विकीपीडिया पे देख लीजिएगा अमृतेश जी, ठीक है, एक बार विकीपीडिया पे आप देख लीजिएगा। सतहत्तर से अठहत्तर, अच्छा मैं चलिए एक बार मैं कर ही देता हूँ आप लोगों को, गूगल करके मैं दिखाई देता हूँ। बिहार विधानसभा ये देख लीजिए, विकीपीडिया बराबर अपडेट होते रहती है, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए आप लोग का, ये देख लीजिए 243 टोटल सीट है, 243 में से अभी आरजेडी के पास 79 है, जेडीयू के पास 45 है, यही आंसर हम लोगों ने बोला। कांग्रेस के पास 19 है। विपक्ष की बात करें तो विपक्ष में टोटल एनडीए के बयासी है, जिसमें हम पार्टी के चार है और बीजेपी के अठहत्तर है। ध्यान से देख लीजिए आप लोग, ये एकदम से रियल टाइम अपडेट है, ठीक है, रियल टाइम अपडेट है ये, तो बीजेपी अठहत्तर है। चलिए, तो अब तो कोई डाउट नहीं रहेगा आप लोगों का। चलिए ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 आप लोगों का देख लीजिए, बिहार आ, का जो पटना हाईकोर्ट है उसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? ठीक है, ऋषिकेश जी, करुणा, सुमित जी, बाकी लोग भी बताइए जल्दी से। चलिए, तो 3 फरवरी 1916 को काम करना शुरू किया था किसने? स्थापना की गई थी पटना हाईकोर्ट की। जस्टिस चामियार जो थे वो क्या थे? फर्स्ट चीफ जस्टिस थे। चलिए आगे 49, तो वेरी गुड, जिन लोगों ने ए आंसर दिए हैं आपके आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 50, पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है, जल्दी से बताइए। पटना उच्च न्यायालय के, पटना हाईकोर्ट के जो करंट चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है? जल्दी से बताइए आप लोग क्वेश्चन का answer. Current chief justice of Patna high court, जल्दी से बताइए। पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है, जल्दी से बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 50, 50 तक ही हम लोग करेंगे। अमृतेश जी ए कह रहे हैं, आत्मबल का विश्वास ए, करुणा ए, सुमित जी ए, वेरी गुड। तो कृष्ण विनोद चंद्रन जो कि इससे पहले थे कहाँ पे? केरला हाईकोर्ट में, केरला हाईकोर्ट।
और वहां से कॉलेजियम ने इनको यहाँ भेजा है। तो अभी कृष्ण विनोद चंद्रन यानी केवी चंद्रन इनका लोग कहते हैं। संजय करोल इससे पहले स्थायी वाले मुख्य न्यायाधीश थे। तो दो जजों को आपने देखा होगा कि जो आ, ये है आ, जो सुप्रीम कोर्ट की जो कॉलेजियम है उसने बिहार पटना हाईकोर्ट के दो जज यानी चीफ जस्टिस सहित दो जजों को सुप्रीम कोर्ट में लाने की सिफारिश की थी। वो दोनों सुप्रीम कोर्ट आए, उसके बाद अस्थायी मुख्य न्यायाधीश कुछ समय के लिए रहे, फिर केवी चंद्रन को केरल हाईकोर्ट से यहाँ भेजा गया और इनको अभी बनाया गया है पटना हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। तो क्वेश्चन नंबर 50 का ए आंसर है। वेरी गुड, आप लोगों ने बहुत सही से ये सारे के सारे आंसर दिए हैं, आप लोगों ने बहुत अच्छे से इसकी प्रैक्टिस की है, आप लोग की तैयारी भी बहुत अच्छी है। सभी स्टूडेंट्स को धन्यवाद जुड़ने के लिए। कल का जो सेशन है, कल का भी सेशन सेम टाइम पे हम लोग कोशिश करेंगे या उससे पहले ही आपको अभी ही कल के सेशन का मैं शेड्यूल बना देता हूं और ताकि जो है बनवा देता हूं ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। आप लोग बड़ी संख्या में बाकी स्टूडेंट्स को भी जोड़ने की कोशिश कीजिए ताकि उनका भी प्रैक्टिस हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को जुड़ने के लिए। एक बार सभी लोग सेशन को जो जो अभी लाइव जुड़े हुए हैं सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और आप जो स्टूडेंट बाद में भी जुड़ेंगे वो लाइक कर दीजिए। ये हम लोगों का तीस तारीख से पहले तक जो है वो लगातार चलेगा। मेरा जो सेशन होगा उसमें मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि मेरे जो सेशन होंगे उसमें मैं अभी जो है वो बिहार स्पेशल करने जा रहा हूँ और इस बिहार स्पेशल में ठीक है, बिहार जो स्पेशल होगा उसमें मैं 200 प्लस क्वेश्चन कराऊंगा बिहार स्पेशल का। उसके बाद जाकर के जो करंट अफेयर्स 2023 का होगा, हम लोग 22 का छोड़ देंगे क्योंकि फरवरी में एग्जाम हुआ था bpsc का, तो करंट अफेयर्स भी हम लोग ले लेंगे, उसमें भी 200 प्लस क्वेश्चन मैं कराऊंगा, उसका टाइमिंग अलग होगा। और उसके बाद जाकर के जो है वो ज्योग्राफी का भी होगा आपको, वर्ल्ड और इंडिया दोनों का, और उसमें भी 200 क्वेश्चन मैं कराऊंगा। बाकी सब्जेक्ट्स के लगातार चल रहे हैं। बायोलॉजी, ये जनरल साइंस का आज 6 से 8 होना था, रवि भूषण सर की कुछ व्यक्तिगत समस्या है उनकी, वो कल से ज्वाइन कर लेंगे आप लोग को, तो कल से आप लोग का साइंस का भी चलेगा। मेरा जो लेक्चर है, मेरी जो मैराथन वाला है, उसको मैं थोड़ा सा और अर्ली करने की कोशिश करूंगा, तीन बजे के आसपास, ताकि छह बजे से पहले खत्म हो जाए और छह बजे साइंस का स्टार्ट हो जाए। तो कल से एक तरह से देखें तो आप लोग को साढ़े चार पांच घंटे का मैराथन कल से मिलने जा रहा है और अगले एक दो दिन के बाद से हो सकता है तीसरा सब्जेक्ट भी आपका इंक्लूड हो जाएगा उसके साथ। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ आप लोग। अभी मैं अपडेट करा देता हूं, तो कल से आप लोग को नोटिफिकेशन आज ही मिल जाएगा, तो जरूर आप लोग जुड़िएगा। धन्यवाद जुड़ने के लिए, मिलते हैं कल। Thank you, have a nice day.